हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज हमारा Engineering mathematics 1 में यूनिट नंबर 2 का लेक्चर नंबर 4 है और हमारा जो टॉपिक है वो है Leibniz Theorem. तो Leibniz Theorem पे एक लेक्चर हमारा हो चुका है जिसमें मैंने आप लोगों को Leibniz Theorem के ऊपर बेस्ड 3 क्वेश्चन सॉल्व कराए थे, ठीक है। अब उसके आगे कुछ और क्वेश्चंस आज हम सॉल्व करेंगे। तो देखिए Leibniz Theorem कब अप्लाई करते हैं ये सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए। तो Leibniz Theorem हम तब अप्लाई करते हैं अगर हमारे पास दो फंक्शन मल्टीप्लीकेशन में हो और हमें उनका एनथ डेरिवेटिव फाइंड आउट करना हो, तब हम Leibniz Theorem का यूज करते हैं, ठीक है। तो देखिए इससे पहले जो हमने क्वेश्चन किए थे और जो आज क्वेश्चन करेंगे उनमें थोड़ा सा चेंज है। थोड़ा सा चेंज मतलब जितना हमने लास्ट लेक्चर में किया था उतना क्वेश्चन तो हम यहाँ भी करेंगे। अब यहाँ क्वेश्चन थोड़ा एक्स्ट्रा होगा। देखिए कैसे एक्स्ट्रा होगा, यहाँ पर क्या फाइंड आउट करेंगे, value of nth derivative of a function for x equal to zero, यानी कि हम फंक्शन में फंक्शन के nth derivative की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे कब, जब x की वैल्यू जीरो होगी, ठीक है। अब ये यहां पर इसमें नया क्या होगा वो हम देखते हैं ध्यान से। देखिए सबसे पहले वर्किंग रूल, वर्किंग रूल मतलब जब हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो वहां पर हमारे क्या-क्या स्टेप्स आने चाहिए। तो देखिए पहला स्टेप है equate the given function equal to y। जो भी फंक्शन आपको दे रखा है अगर वो y के इक्वल टू में दे रखा है तो अच्छी बात है, अगर नहीं दे रखा है y के इक्वल टू में तो आप उसको y के इक्वल पुट कर देंगे। फिर उसके बाद स्टेप नंबर 2 आप कैलकुलेट करेंगे y1। y1 क्या है, dy by dx, यानी कि आपको जो फंक्शन गिवन है उसमें आप dy by dx find out करेंगे, मतलब आप y1 को कैलकुलेट करेंगे। उसके बाद अगेन कैलकुलेट y2, यानी कि इस बार आप क्या करेंगे, एक बार और डिफ्रेंशिएट करेंगे और आप y2 को फाइंड आउट करेंगे। y2 मतलब d2y upon dx square, ठीक। इतना कैलकुलेट करने के बाद अब आप देखिए क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में आप Leibniz Theorem को अप्लाई करेंगे, ठीक है। Differentiate both side n times by Leibniz Theorem. अब आपको डिफरेंशिएशन करना है दोनों तरफ, किससे करना है, बाय Leibniz Theorem. आपको Leibniz Theorem की हेल्प से डिफरेंशिएशन करना है, यानी कि देखिए पहले चार स्टेप में क्या है, पहले आप y के इक्वल टू फंक्शन रखेंगे, फिर y1 एक बार डिफरेंशिएट करेंगे, फिर दोबारा डिफरेंशिएट करेंगे, फिर उसी फंक्शन को n times differentiate करेंगे। तो अगर आप ध्यान दें जो लास्ट लेक्चर मैंने Leibniz Theorem के ऊपर बेस लिया था, वहां पर जो हमने क्वेश्चन सॉल्व किए थे उन क्वेश्चंस में ये पहले चार स्टेप ही आते हैं, ये फर्स्ट फोर स्टेप वहां पर आते हैं, यानी कि यहां तक तो हमारा question as it is same होगा जैसा कि लास्ट लेक्चर में थे। अब जो चेंज आएगा वो इसके बाद आएगा। देखिए इसके बाद क्या करना है, put x equal to zero in equation 1 2 3 4। जो आपके पास इक्वेशन नंबर 1 2 3 4 होंगी उसमें आपको x की वैल्यू 0 पुट करनी है। अब 1 2 3 इक्वेशन कौन सी होंगी, देखिए जब आपने y को, फंक्शन को y के इक्वल रखा तो वो आपकी इक्वेशन नंबर होगी 1, उसके बाद जब आपने उसको एक बार डिफ्रेंशिएट किया तो वो आपकी इक्वेशन नंबर आ गई टू। उसके बाद फिर आपने एक बार और डिफ्रेंशिएट किया तो वो हमारी इक्वेशन आ जाएगी थ्री। और उसके बाद आपने Leibniz Theorem का यूज करके उसको एन टाइम्स और डिफ्रेंशिएट किया तो हमारे पास इक्वेशन नंबर आ जाएगी फोर। और उसके बाद क्या करना है आपको, x की वैल्यू जीरो पुट करनी है चारों ही इक्वेशन में। और x की वैल्यू जब आप चारों इक्वेशन में जीरो पुट करेंगे, x की वैल्यू को जब आप चारों इक्वेशन में पुट करेंगे तो यहां से देखिए आपको एक और इक्वेशन मिलेगी जिसको हम बोलेंगे equation number five, equation number five. तो आपके पास इस तरह से टोटल फाइव इक्वेशंस बनेगी, ठीक है ना, फाइव इक्वेशंस बनेगी। उसके बाद आपको क्या करना है, इन इक्वेशंस की हेल्प से, देखिए इस फिफ्थ इक्वेशन की हेल्प से जो नंबर इक्वेशन नंबर फाइव है, इस इक्वेशन में हमारे पास n आएगा। n क्या होगा, इंटीजर्स होगा। अब वहां पर इक्वेशन नंबर फाइव में हम m की वैल्यू को कैलकुलेट, मतलब n की वैल्यू को पुट करेंगे, n की वैल्यू होंगी इंटीजर्स, यानी कि हम n की जगह पर वन टू थ्री फोर इस तरह से सब्स्टिट्यूट करेंगे। और सब्स्टिट्यूट करने के बाद हमारे पास वहां दो केसेस बनेंगे। एक बार जब n odd है, देखिए क्योंकि n integer है तो n odd भी हो सकता है और n even भी हो सकता है। तो जब n odd होगा तब एक केस बनेगा और जब n even होगा तब एक केस बनेगा, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ये जो टोटल क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो जाएगा और हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा nth derivative at x equal to zero. तो ये जो हमारे वर्किंग स्टेप है, वर्किंग रूल है, इसको क्वेश्चन से समझते हैं। तो जितने भी स्टेप है वन बाय वन स्टेप हम कंटिन्यू करेंगे। और हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है, ठीक है, देखिए ये क्वेश्चन लास्ट लेक्चर में मैं आप लोगों को दे चुका हूं किसमें, प्रैक्टिस में, ठीक। लेकिन वहां में और यहां में चेंज है। वहां पर हमें केवल इसमें इसको डिफ्रेंशिएट करना था एन टाइम्स, लेकिन यहां पर हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। देखिए y n और ब्रैकेट में लिखा है जीरो, इसका मतलब समझिए क्या है, आपको क्या कैलकुलेट करना है, आपको कैलकुलेट करना है y n कब, जब x zero है, यानी कि y का nth derivative find out करना है। कब फाइंड आउट करना है, जब x की वैल्यू क्या है, जीरो है। तो चलिए कैलकुलेट करते हैं और स्टेप बाय स्टेप हम आगे बढ़ते हैं। देखिए तो सबसे पहला स्टेप क्या है कि फंक्शन को y के इक्वल पुट करना है। तो यहां पर पहले से ही हमें y के इक्वल गिवन है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, y के इक्वल लिख लेंगे हम इसको, y is equal to sine a sine inverse x, sine inverse x, और इसको मान लेना है इक्वेशन नंबर वन। देखिए पहला स्टेप हमारा यही था कि equate the function equal to y और उसको हम क्या मानेंगे, इक्वेशन वन मानेंगे। अब उसके आगे देखिए, इसके आगे अब आपको क्या करना है, अब इसको करना है differentiate with respect to x। इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रेस्पेक्ट टू x। देखिए तो with respect to x differentiate करेंगे तो हमें मिल जाएगा y1 and y1 equal to, देखिए साइन का डिफ्रेंशिएशन होता है cos, cos A sine inverse x. देखिए यहां पर a sine inverse x theta का काम कर रहा है, तो साइन का जब आप डिफरेंशिएशन करेंगे तो कॉस आ जाएगा। अब चेन रूल लगाएंगे, अब जो साइन के आगे लिखा ए साइन इनवर्स एक्स, इसका भी डिफरेंशिएशन करेंगे चेन रूल से, तो ये मल्टीप्लीकेशन में आ जाएगा इसका डिफरेंशिएशन। देखिए ए तो कांस्टेंट है और साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन होगा वन अपॉन अंडर रूट में one minus x square, one upon under root में वन माइनस एक्स स्क्वायर, और ये हो जाएगी हमारी इक्वेशन नंबर टू। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं, देखिए कितना आएगा। देखिए मैं आपको लास्ट लेक्चर में बता चुका हूं कि हम जब डिफरेंशिएशन करते हैं तो डिफरेंशिएशन करते समय जब आप सक्सेसिव डिफरेंशिएशन करते हैं, एक के बाद एक डिफरेंशिएशन करते हैं, तो आपके पास अगर कोई चीज डिनोमिनेटर में आ जाए तो हमें उसको न्यूमरेटर में ले जाना है। तो कैसे ले जा सकते हैं इसको न्यूमरेटर में? इसको लेफ्ट साइड में क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो ध्यान रखना, जब भी हम सक्सेसिव डिफरेंशिएशन करेंगे या Leibniz Theorem को अप्लाई करेंगे तो हमें डिनोमिनेटर में कोई क्वांटिटी नहीं चाहिए, हम उसको न्यूमरेटर में लेके जाएंगे। तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देता हूं, लेफ्ट साइड में आ जाएगा, तो ये आ जाएगा अंडर रूट में one minus x square y one is equal to, a को मैं पहले लिख लेता हूं, a cos A sine inverse x, ये मेरे पास आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहां पर अंडर रूट लगा, अब हमें इसको एक बार और डिफरेंशिएट करना है। आप चाहे तो यहां डायरेक्टली डिफरेंशिएट कर सकते हैं या फिर पहले इसको क्या करें, स्क्वायरिंग कर दे दोनों तरफ, स्क्वायरिंग बोथ साइड। देखिए स्क्वायरिंग बोथ साइड, अब स्क्वायरिंग करके हमें क्या मिलेगा, देखिए स्क्वायरिंग बोथ साइड, स्क्वायरिंग करने के बाद ये अंडर रूट हट जाएगा और हमारे पास आ जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर। देखिए स्क्वायरिंग करके रूट हट गया है, वन माइनस एक्स स्क्वायर आ गया। उसके बाद y one square is equal to, इधर स्क्वायरिंग करेंगे तो ए का स्क्वायर आ जाएगा और cos square A sine inverse x, ये हमारा आ गया आफ्टर स्क्वायरिंग। अब यहां पर आप ध्यान दें, देखिए यहां पर cos square A sine inverse x लिखा है, क्या मैं इस कॉस स्क्वायर को साइन में कन्वर्ट कर सकता हूं? तो डेफिनेटली हम इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास फॉर्मूला होता है cos square theta is equal to one minus sine square theta. तो मैं इस फॉर्मूले से इसको कन्वर्ट कर सकता हूं। तो मेरे पास देखिए अगले स्टेप में क्या आ जाएगा, one minus x square y one is equal to y one का square equal to A square, और ब्रैकेट में इसकी जगह मैं लिख सकता हूं one minus sine square A sine inverse x. बोलो ये स्टेप सभी को समझ में आ गया होगा, कॉस स्क्वायर को रिप्लेस कर दिया वन माइनस साइन स्क्वायर से, ठीक है ना। चलिए अब अगर आप ध्यान दें, sine A sine inverse x किसके इक्वल है, वाई के, तो क्या मैं यहां पर साइन स्क्वायर की जगह वाई स्क्वायर लिख सकता हूं? तो हम यहां पर चेंज कर देते हैं, देखिए क्या आ जाएगा, One minus x square y one square is equal to a square, और यहां पर मेरे पास आ जाएगा वन माइनस वाई स्क्वायर। तो ये हमारे पास इक्वेशन आ गई सिंप्लीफाई करने के बाद, ठीक है ना। अब क्या करेंगे, अब देखिए, अब चलेंगे स्टेप नंबर थ्री पे। देखिए नेक्स्ट स्टेप क्या था हमारा, अगेन डिफरेंशिएट या अगेन फाइंड वाई टू, यानी कि एक बार और डिफरेंशिएट करेंगे इसको। तो एक बार और डिफरेंशिएट करते हैं, देखिए क्या आ जाएगा। तो देखिए differentiate with respect to x, देखिए मैं बार बार डिफरेंशिएट नहीं लिख रहा हूं क्योंकि ज्यादा स्पेस कंज्यूम हो जाएगा। तो अगेन डिफरेंशिएट, इसको दोबारा से डिफरेंशिएट करेंगे तो देखिए हमारे पास क्या आएगा, ध्यान दीजिए इधर। चलिए देखिए यहां पर दो फंक्शन लिखे और हमें इनको डिफरेंशिएट करना है तो प्रोडक्ट रूल लगाना होगा क्योंकि एक ही बार करना है अभी। तो इसमें प्रोडक्ट रूल लगाएंगे तो प्रोडक्ट रूल क्या होता है, फर्स्ट फंक्शन को आप ऐसे ही रहने देंगे, फर्स्ट को छोड़ देंगे और सेकंड का करेंगे डिफरेंशिएशन। देखिए जब आप y one square का डिफरेंशिएशन करेंगे तो y one square का डिफरेंशिएशन आ जाएगा two into y one, two into y one, chain rule लगेगा। अब y one को फिर से एक बार करेंगे तो y two, two y one y two आ जाएगा इसका डिफरेंशिएशन। तो two, two y one y two is equal to, अब इधर चलते हैं, देखिए ए स्क्वायर तो कांस्टेंट है, ए स्क्वायर ऐसे ही रहेगा। ब्रैकेट में देखो वन माइनस वाई स्क्वायर लिखा है तो वन का डिफरेंशिएशन जीरो और वाई स्क्वायर का टू वाई, तो ब्रैकेट में आ जाएगा माइनस टू वाई। लेकिन अब ध्यान दीजिए वाई स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू वाई हुआ है, वाई स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू वाई, अब फिर से वाई का करेंगे तो ये वाई वन आ जाएगा, two y into y one, तो ये हमारे पास आ जाएगा। अब आगे देखिए नेक्स्ट स्टेप क्या आना चाहिए, देखिए नेक्स्ट स्टेप, अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं, है ना। चलिए एक मिनट यहां पर ध्यान दीजिए, देखिए ये एक्चुअल में हमने यहां पर फर्स्ट को छोड़ा, सेकंड का डिफरेंशिएशन किया two y one y two, और अभी हमने प्रोडक्ट रूल हमारा कंप्लीट नहीं हुआ है, प्रोडक्ट रूल कंप्लीट नहीं हुआ है, ध्यान दीजिएगा, प्रोडक्ट रूल लगाना है प्लस। अब हम क्या करेंगे, देखिए फर्स्ट को छोड़ के दूसरे का डिफरेंशिएशन किया, अब दूसरे को छोड़ के फर्स्ट का डिफरेंशिएशन करेंगे तो सेकंड है हमारे पास वाई वन स्क्वायर, इसको ऐसे ही छोड़ देंगे, और वन का डिफरेंशिएशन जीरो और एक्स स्क्वायर का minus two x, x square का टू एक्स होगा, माइनस साइन लगा है तो माइनस टू एक्स ये आएगा, is equal to a square, a square ऐसे ही रहेगा, यहाँ वन का जीरो और वाई स्क्वायर का माइनस टू वाई और फिर से वाई का वाई वन। देखिए आप ध्यान देना यहाँ पर एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन मैंने यहाँ टू एक्स किया है, क्यों? क्योंकि एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन कर रहे हैं। यहाँ पर y का differentiation two y into y one हुआ है, क्यों? क्योंकि ये x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन हो रहा है और हम डिफरेंशिएशन कर रहे हैं y का। एक और इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर ध्यान दीजिए, हम डिफरेंशिएशन x के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि y कांस्टेंट है, क्योंकि y एक्चुअल में x का ही फंक्शन है, इसलिए आप y का डिफरेंशिएशन जीरो नहीं लिख सकते।
ठीक है, तो two y into y one. अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, सिंप्लीफाई करते हैं, देखिए क्या आएगा। यहां पर देखो टू वाई वन, यहां भी टू वाई वन, देखिए तीनों जगह पर टू वाई वन आ रहा है, तो क्या मैं लेफ्ट साइड और राइट साइड से टू वाई वन को कॉमन ले सकता हूं? बिल्कुल, तो हम टू वाई वन को कॉमन ले लेते हैं। तो देखिए टू वाई वन कॉमन लेने के बाद क्या आएगा, टू वाई वन को मैंने कॉमन ले लिया लेफ्ट साइड से, देखिए टू वाई वन, तो क्या बचेगा, अब अंदर बच जाएगा हमारे पास one minus x square, two और वाई वन कॉमन आ गया तो यहां बचेगा वाई टू प्लस प्लस, अब देखो यहां पर माइनस साइन है तो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, और इसमें से टू कॉमन आ गया और एक वाई वन कॉमन आ गया, तो एक एक्स और एक वाई वन बचेगा। आगे देखें, हाँ इन दोनों टर्म से कॉमन आ गया, is equal to equal to, इसमें से भी टू और वाई वन को अलग कर लेता हूं, तो टू वाई वन को अगर मैं बाहर निकाल लूं तो अंदर क्या बचेगा, माइनस ए स्क्वायर बचेगा, और क्योंकि वाई वन को बाहर निकाला है तो वाई भी बचेगा, ए स्क्वायर वाई, ये हमारे पास क्वांटिटी बच जाएगी। चलिए अब देखिए आगे, टू वाई वन से टू वाई वन कैंसिल आउट हो गया, तो हमारे पास क्या बचा, one minus x square y two minus x y one, और इसको मैं अगर लेफ्ट साइड में ले आऊं तो a square y is equal to zero, is equal to zero. अच्छा एक चीज और, हमारे पास दो इक्वेशन आ चुकी थी, अब ये है हमारे पास इक्वेशन नंबर थ्री, इक्वेशन नंबर थर्ड। ठीक, तो समझ में आ गई सबको, ये इक्वेशन थर्ड है, दिस इज इक्वेशन थर्ड। हमने फंक्शन को दो बार डिफरेंशिएट कर दिया है, हमने फंक्शन को दो बार डिफरेंशिएट कर दिया है, ठीक है, और दो बार डिफरेंशिएशन करने के बाद हमारे पास ये इक्वेशन आई है। अब हम क्या करेंगे, देखिए नेक्स्ट स्टेप क्या है उस पर जरा ध्यान देते हैं। नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट है differentiate both side n times by Leibniz theorem. मतलब अब हमें Leibniz Theorem का यूज करना है और Leibniz Theorem का यूज करके दोनों तरफ इसको एन टाइम्स डिफरेंशिएट करना है। अब यहां पर ध्यान देना, देखो ये y2 का मतलब क्या है कि y दो बार डिफरेंशिएट हो चुका है। अगर y दो बार डिफरेंशिएट हो चुका है और उसको n टाइम्स और करेंगे तो ये n plus two times differentiate हो जाएगा। Y1 एक बार हो चुका है, इसको n टाइम्स करेंगे तो n plus one times differentiate हो जाएगा। Y अभी डिफरेंशिएट नहीं हुआ है इस टर्म में और इसको n टाइम्स डिफरेंशिएट करेंगे तो yn आ जाएगा। तो चलिए यहां पर अब हमें क्या करना है, differentiate n times by Leibniz theorem, यानी कि अब यहां पर हमें अप्लाई करना है, अप्लाई Leibniz theorem, apply Leibniz theorem. तो Leibniz theorem को अप्लाई करते हैं और Leibniz theorem को अप्लाई करके इसकी वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं। देखिए कितनी वैल्यू आएगी Leibniz theorem को अप्लाई करने के बाद। देखिए Leibniz theorem एक बार और मैं नीचे लिख रहा हूं, ध्यान दीजिएगा क्या होती है। एन सी जीरो वाई, देखिए एन सी जीरो यहां पर आएगा यू एन वी प्लस, ये पहली टर्म होती है, ये क्या है, पहली टर्म है, ध्यान देना। सेकंड टर्म क्या आती है, N C one U N minus one और V one plus third term N C two U N minus two V two plus, और लास्ट टर्म होती है N C N U N, sorry U N नहीं आएगा, यू आएगा केवल, और वी एन आएगा। ये हमारे पास Leibniz theorem का स्टेटमेंट है, उसकी सारी टर्म्स मैंने लिखी है। ये पहली टर्म होती है, ये दूसरी टर्म्स है, ये सेकंड थर्ड टर्म्स है, और उसके बाद ये लास्ट टर्म है। ठीक है, इसको हमें अप्लाई करना है यहाँ पर Leibniz theorem को। अब देखिए कैसे अप्लाई करेंगे, थोड़ा ध्यान दें। देखिए देखिए बहुत आसान है Leibniz theorem. इसमें क्या होता है, एक फंक्शन को u मानना है, एक को v मानना है। अब u किसको मानेंगे, v किसको मानेंगे, ये डिसाइड करना बहुत जरूरी है, क्योंकि मान तो किसी को भी सकते हैं, लेकिन अगर आपने गलत तरीके से मान लिया तो क्वेश्चन लेंथी हो जाएगा। तो u किसको एज्यूम करेंगे हम, देखिए जनरली हम u उसको एज्यूम करते हैं जिसका हमें nth डेरिवेटिव फाइंड आउट करना है। जैसे हमें y का nth डेरिवेटिव फाइंड आउट करना है तो हम u मानेंगे y को। V जनरली अगर हमारे पास कोई एल्जेब्रिक फंक्शन है तो जनरली हम हमेशा एल्जेब्रिक फंक्शन को ही v एज्यूम करेंगे। अब यहां पर ध्यान देना, Leibniz theorem को मैं अप्लाई कर रहा हूं। N C zero N C zero U, U किसको मानेंगे हम, y2 को। देखिए यहां पर अब ध्यान देना, Leibniz theorem को जब आप अप्लाई करेंगे तो Leibniz theorem कितनी बार अप्लाई होगी, एक बार इस पोर्शन में अप्लाई होगी, एक बार इस वाली टर्म में अप्लाई होगी, और इस वाली टर्म में तो एक ही वेरिएबल है तो ये तो डायरेक्ट हो जाएगा। यानी कि दो जगह आपको Leibniz theorem लगानी है, इस टर्म में और इस टर्म में, क्योंकि Leibniz theorem का यूज तब होता है जब दो टर्म मल्टीप्लीकेशन में हो, दो फंक्शन मल्टीप्लीकेशन में हो। और आप यहां पर देख सकते हैं दो फंक्शन मल्टीप्लीकेशन में, यहां भी दो मल्टीप्लीकेशन में, यहां एक ही है, तो इन दोनों में Leibniz theorem लगाऊंगा मैं। और इन दोनों में से भी जो हमारा u होगा वो y2 होगा और जो v होगा वो हमारा होगा वन माइनस एक्स स्क्वायर। तो यहां पर जरा इस चीज का भी आप ध्यान दें, किसको u और किसको v मानना है। देखिए इसमें इसको आप u मानेंगे, इसको आप v मानेंगे, इसको u मानेंगे और इसको v मानेंगे। मैंने बता दिया किसको u और किसको v लेना है। अब देखिए, अब जरा ध्यान दीजिए, देखिए N C zero U, U का क्या करना है, n टाइम्स डेरिवेटिव करना है। एक बार बताओ, यानी कि u हमने y2 को माना है, अगर y2 का डेरिवेटिव मैं n टाइम्स करूंगा, दो बार पहले ही हो चुका है, तो y n प्लस टू आ जाएगा।
उसके बाद उसके बाद हमारे पास है v, और v है हमारे पास वन माइनस एक्स स्क्वायर, इसका डेरिवेटिव नहीं करना है, इसको ऐसे ही लिखना है वन माइनस एक्स स्क्वायर। तो n C zero y n plus two, y n plus two one minus x square, पहली टर्म कंप्लीट हो गई। अब चलते हैं दूसरी टर्म पे। देखिए दूसरी टर्म Leibniz Theorem की है, इसकी नहीं, इसी पे द्वारा लगाएंगे। तो अब आ जाएगा n C one u, u मतलब हमारे पास वाई टू, और वाई टू का एक बार करेंगे तो वाई टू का एक बार करेंगे तो एन प्लस वन आ जाएगा, एन प्लस वन। देखो सीधा सा है, एन सी जीरो है, एन सी वन आएगा, एन सी टू आएगा, वाई एन प्लस टू है तो ये कम होता चला जाएगा, एन प्लस टू से एन प्लस वन आएगा, फिर एन आएगा। चलिए, और यहां पर ये वी है, देखिए यहां पर पहली बार में v का डिफ्रेंशिएशन नहीं हुआ, दूसरी बार में v1 का मतलब है v का एक बार डिफ्रेंशिएशन करना है। तो अब v का अगर मैं एक बार डिफ्रेंशिएशन कर दूंगा तो वन का जीरो और एक्स स्क्वायर का टू एक्स, यानी कि मेरे पास आ जाएगा minus two x plus next term n C two, n C two y. अब देखिए y, अब हमारे पास n को कितनी बार डिफ्रेंशिएट करेंगे, एक बार। थर्ड टर्म में देखिए, थर्ड टर्म हमारे पास क्या है, दो बार कम हो गया, यानी कि यहाँ n प्लस टू था, यहाँ n प्लस वन हो गया, यहाँ पर n आ जाएगा और yn आ गया। अब देखिए अब जो है हमें v का दो बार डिफ्रेंशिएशन करना है, एक बार डिफ्रेंशिएट करके अगर माइनस टू एक्स आता है तो एक बार और करेंगे तो माइनस टू आ जाएगा, माइनस टू प्लस। अब देखिए इसके आगे कुछ और आएगा नहीं, लिखने का कोई फायदा नहीं है, इसके आगे कोई और टर्म नहीं आएगी Leibniz Theorem की। क्यों? क्योंकि अगर मैं v, ये v2 है, अगर इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट कर दूंगा तो जीरो आ जाएगा। भाई वन माइनस एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन एक बार हो सकता है, दो बार हो सकता है, तीसरी बार में जीरो आएगा, तो इसलिए आगे की सारी टर्म्स जीरो, तो आगे की टर्म्स को नहीं लिखेंगे। अब पहले पार्ट में हमारा Leibniz Theorem अप्लाई हो गया, अब मैं सेकंड पार्ट में Leibniz Theorem को अप्लाई कर रहा हूं। सेकंड पार्ट से पहले माइनस साइन लगा है तो पहले माइनस साइन लगा देते हैं। अब मुझे इस x और y1 में Leibniz Theorem को अप्लाई करना है तो दोबारा से फर्स्ट टर्म आएगी एन सी जीरो वाई। अब ध्यान देना जरा, y1 है u, मुझे u का डिफ्रेंशिएशन करना है n टाइम्स, एक बार पहले ही हो चुका है तो ये y n प्लस वन आ जाएगा। X को मैं ऐसे, v है x तो x को ऐसे ही लिखेंगे, प्लस दोबारा डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो n C one y n आ जाएगा, क्योंकि एक बार कम हो जाएगा डिफ्रेंशिएशन। और x का एक बार और देखिए, x का अगर आप एक बार डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो वन आ जाएगा, कितना आ जाएगा, वन, ठीक। उसके आगे अब कोई टर्म नहीं आएगी क्योंकि वन आ चुका है, वन का डिफ्रेंशिएशन आगे जाके करोगे जीरो आ जाएगा, तो इसके बाद हमारे पास कोई टर्म नहीं आएगी, ये टर्म भी हमारा कंप्लीट हो गई। चलिए ये भी हमारा क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद ए स्क्वायर वाई बचा प्लस A square y, y का डिफ्रेंशिएशन एन टाइम्स करोगे तो वाई एन आ जाएगा एंड इक्वल टू में हो जाएगा जीरो, इज इक्वल टू में जीरो। तो हमने Leibniz Theorem को अप्लाई कर दिया है। देखिए आप डायरेक्टली समझिए, बहुत आसान है Leibniz Theorem को अप्लाई करना। आपको क्या मान लेना, इसको एक को u और एक को v मान लेना। पहली बार में, पहली बार में u को n टाइम्स डिफरेंशिएट करेंगे, n प्लस टू आ जाएगा, इसको नहीं करेंगे। अब देखो इसके आगे इसी को कंटिन्यू करते जाइए, y n प्लस टू है तो यहाँ n प्लस वन आएगा, फिर n आएगा। यहाँ पर जो टर्म लिखी है वन माइनस एक्स स्क्वायर, अगली बार इसका डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा, उससे अगली बार फिर इसका भी डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा। तो ऐसे आप चलेंगे तो बहुत ही आसान होगा, कोई मुश्किल नहीं है, बहुत सिंपल है। देखिए Leibniz Theorem के क्वेश्चन बहुत आसान है अगर आप स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ते हैं, ठीक है। गलती भी होने के चांसेस बहुत कम है अगर आप स्टेप बाय स्टेप आगे चलते हैं। चलिए अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखिए आपको मैं पहले ही बता चुका हूं कि एन सी जीरो की वैल्यू वन होती है, एन सी वन की वैल्यू एन होती है और एन सी टू की value n into n minus one upon two. ये आप तीनों याद कर लीजिए, N C zero one, N C one N, N C N into N minus one upon two, N C two. Calculate कैसे करते हैं ये भी मैं आपको बता चुका हूं पहले लेक्चर में, ठीक। अब मैं इन डायरेक्ट वैल्यू का यूज करूंगा तो एन सी जीरो की जगह वन आ जाएगा, तो यहां पर ये मेरे पास क्या बचेगा, देखिए one minus x square y n plus two, y n plus two plus N C one की जगह एन आएगा और देखिए प्लस नहीं आएगा माइनस आ जाएगा, क्यों? क्योंकि यहां पर माइनस लगा, प्लस माइनस माइनस माइनस, देखिए माइनस हमारे पास एन सी वन की वैल्यू एन आएगी और ये टू है तो minus two n x y n plus one, तो two n x y n plus one हमारा यहां से आ जाएगा। उसके आगे देखिए प्लस, प्लस नहीं, ये भी माइनस हो जाएगा क्योंकि यहां भी माइनस टू लिखा है, यहां पर भी माइनस टू लिखा है। तो एन सी टू की वैल्यू होती है n into n minus one upon two y n into two, ठीक। अब आगे देखो माइनस ब्रैकेट में, अब मैं ब्रैकेट को हटा रहा हूं, माइनस आ जाएगा दोनों के साथ में, इस टर्म के साथ में भी और इसके साथ में। एन सी जीरो अगेन वन, तो यहां पर क्या बच गया x y n plus one, फिर अंदर माइनस को मल्टीप्लाई करेंगे, माइनस एन सी वन होगा एन, तो n y n plus a square y n is equal to zero. ये हमारे पास नेक्स्ट टर्म आ गई है, ठीक है। चलिए अब इसको आगे बढ़ाते हैं, थोड़ा सिंप्लीफाई करके जो कैंसिल आउट हो रहा है उसको कैंसिल करते हैं। यहां पर देखो टू से टू कैंसिल हो गया। अब देखो n प्लस वाले टर्म को एक साथ कर लेते हैं और n वाले टर्म्स को एक साथ कर लेते हैं, जिससे हमें कॉमन लेने में क्या हो, आसानी हो। तो अब हम इसमें one minus x square y n plus two minus two n x y n plus one, दूसरी एन प्लस वन की टर्म्स है, n plus one. दूसरी एन प्लस वन की टर्म है minus x y n plus one, ठीक, ये दोनों एन प्लस वन की टर्म्स आ गई। अब हमारे पास क्या बचा, अब हमारे पास वाई एन वाली टर्म्स। तो देखिए वाई एन वाली टर्म्स एक तो ये है, इसको मैं लिख लेता हूं। अच्छा इसको मैं मल्टीप्लाई करके देता हूं अंदर, अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करूं तो एन का मल्टीप्लाई एन से करूंगा तो माइनस एन स्क्वायर आ जाएगा, फिर एन का मल्टीप्लाई माइनस वन में करूंगा तो माइनस एन आएगा और एक माइनस पहले से बाहर लगा है तो प्लस एन हो जाएगा। तो ये एन स्क्वायर वाई एन और यहां minus minus plus n y n, ये भाई इन दोनों को मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, यही दोनों टर्म्स आएंगी, है ना। और क्या बचा आगे, ये मैं पहले ही लिख चुका हूं। अब मेरे पास बचा एन वाई एन माइनस में और प्लस में a square y n is equal to में जीरो। देखो कुछ कैंसिल आउट हो रहा है, ये दोनों कैंसिल हो गए, ये दोनों कैंसिल हो गए। अब हमारे पास जो बचा इसमें से कॉमन ले लेते हैं। तो देखिए कॉमन लेने के बाद हमारे पास क्या आ जाएगा, one minus x square y n plus two y n plus two. देखिए इन दोनों में से अगर मैं y, देखिए x कॉमन आ रहा है, y n plus one common आ रहा है और माइनस भी कॉमन आ रहा है, तो अगर मैं इनमें से माइनस भी कॉमन ले लूं और x y n plus one भी कॉमन ले लूं तो यहां पर टू एन बचेगा और यहां पर बचेगा प्लस में वन, साइन चेंज हो जाएगा क्योंकि माइनस कॉमन आ गया है, और x y n plus one, ये हमारे पास इन दोनों टर्म से आ जाएगा। इन दोनों टर्म से कॉमन लेने के बाद ये आ जाएगा। अब आगे देखो, इसमें से भी माइनस, देखिए एन स्क्वायर वाई एन है, ए स्क्वायर वाई एन है, तो इसमें से भी मैं एक काम करता हूँ माइनस को कॉमन ले लेता हूँ और वाई एन कॉमन आ जाएगा। तो देखिए माइनस कॉमन लेने के बाद यहाँ एन स्क्वायर बचेगा क्योंकि ये पहले माइनस था तो प्लस हो जाएगा और वो प्लस था तो माइनस हो जाएगा, तो n square minus a square y n is equal to में जीरो। तो ये हमारे पास फाइनली Leibniz Theorem को अप्लाई करके ये स्टेटमेंट आ गया है, ठीक है। देखिए अगर जो लास्ट लेक्चर में मैंने एक क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस के लिए दिया था, उस क्वेश्चन में हमें y इक्वल टू साइन ए की जगह वहां m था, m साइन इनवर्स x को ये प्रूफ करना था। मतलब आपको लास्ट लेक्चर का जो क्वेश्चन था केवल इतना आपको करना था, यहां तक आपको प्रूव करना था, ठीक है। लेकिन आज हमें इसके आगे जाना है, आज हमें इसके आगे जाना है और ये जो हमारे पास इक्वेशन आई है, ये इक्वेशन हमारे पास हो जाएगी equation number four, equation number four, this is the equation number four. अब हम इसको आगे बढ़ाएंगे, ठीक है, और आगे की वैल्यूज को क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे यहां से, ठीक है। चलिए तो कैलकुलेट करते हैं अब आगे की वैल्यूज को, कितने आएंगे देखिए। तो हमें क्या करना है, इक्वेशन वन टू थ्री फोर इन सब में नेक्स्ट स्टेप देखिए हमारा क्या है, put x equal to zero in equation one two three four. सभी में वन टू थ्री फोर इक्वेशन में हमें x की जगह जीरो पुट करना है, जीरो पुट करना है, ठीक। चलिए तो जीरो पुट करते हैं, चलिए ध्यान दीजिए, तो हमें सभी इक्वेशन में जीरो को पुट करना है, तो मैं यहां पर लिखूंगा put put x equal to zero in equation one, two, three and four। ठीक है, आप क्या करेंगे, x की वैल्यू को जीरो पुट करेंगे, इक्वेशन वन, टू, थ्री, फोर सभी इक्वेशन में x की जगह जीरो आ जाएगा। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले अगर आप यहां पर इक्वेशन वन में x की जगह जीरो पुट करने जाएंगे तो देखिए sine inverse zero, sine inverse zero zero होता है। साइन इनवर्स जीरो क्या होगा, जीरो होगा, क्योंकि साइन जीरो पे वैल्यू जीरो आ जाती है साइन की। तो यहाँ पर साइन इनवर्स एक्स जीरो हो जाएगा और साइन जीरो जीरो, यानी कि ओवरऑल वैल्यू आपकी y की कितनी आ गई, जीरो आ गई। तो जब आपने इक्वेशन वन में पुट किया तो आपके पास क्या मिला, y मिल गया आपको कहाँ, जीरो पे। कितना आ गया, जीरो आ गया। देखिए इसका मतलब आप समझिए क्या है, y bracket में मैंने जीरो लिखा, इसका मतलब है value of y at x equal to zero. तो y की value x equal to zero पे जीरो आ रही है। चलिए अब आगे पुट करते हैं इक्वेशन टू में। इक्वेशन टू में अगर मैं x की जगह जीरो पुट करूंगा तो देखिए क्या आ जाएगा, वन माइनस जीरो स्क्वायर, मतलब यहां से वन आ जाएगा, ऊपर a बच जाएगा, यहां पर साइन इनवर्स एक्स जीरो आ जाएगा, यानी कि कॉस जीरो हो जाएगा, और कॉस जीरो होता है वन। तो देखिए कॉस जीरो की वैल्यू वन हो गई, one minus x square one हो गया, तो कुल मिला के y one equal to a बचा। तो हमारे पास वाई वन की जो वैल्यू आ गई x इक्वल टू जीरो पर, वो आ गई a। कितनी आ गई, a। अब और आगे चलते हैं, देखिए अब चलते हैं इक्वेशन नंबर थ्री में और x को जीरो पुट करते हैं। ये हमारे पास इक्वेशन नंबर थ्री है। यहां पर अगर आप x को जीरो पुट करेंगे तो हमें y2 फाइंड करना ध्यान रखना। तो ये आपका x जीरो हो जाएगा तो ये y2 बचेगा। यहाँ x को जीरो रखेंगे ये टर्म खत्म हो जाएगी, यानी कि ये टर्म हमारे पास आएगी a square y, a square y हमारे पास आ जाएगा। तो चलिए हमारे पास y2 जीरो आ जाएगा। देखिए यहां पर ए स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर वाई है, तो उधर जाएगा तो ये माइनस में हो जाएगा, तो माइनस ए स्क्वायर वाई, तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी माइनस में ए स्क्वायर वाई। ठीक है, तो सभी को समझ में आ गया वैल्यू कैसे आएगी। y यहां पर देखो y की जो हमारे पास वैल्यू आ रही है y2 जीरो पे, वो ए स्क्वायर वाई आ जाएगी। ठीक, अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट वैल्यू पुट करेंगे हम इक्वेशन नंबर फोर में। अब यहां पर पुट करना है, देखो ध्यान से जरा, यहां पर पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, देखिए ये टर्म जीरो हो जाएगी, वाई एन प्लस टू, ये टर्म भी जीरो हो जाएगी, केवल ये टर्म बचेगी और इसको हम ले जाएंगे राइट साइड में, तो हमारे पास आ जाएगा वाई एन प्लस टू, और ये जीरो पे कैलकुलेट करना है, कितना आएगा देखो इसको राइट साइड ले जाओ तो n square minus a square y n, n square minus a square, n square minus a square y n, y n. अब y आ रहा है तो ये भी जीरो पे। अच्छा यहां पर भी ध्यान दीजिए, y2 है जीरो पे, कितना ए स्क्वायर वाई, यानी कि ये जो y है ये y इक्वल टू जीरो पे, x इक्वल टू जीरो पे है। अब ध्यान देना जरा, y जीरो की वैल्यू ऑलरेडी हमारे पास जीरो आ चुकी है, तो ये हमारे पास जीरो आ जाएगा, ये हमारे पास क्या आ जाएगा जीरो। अब यहां पर देखो y n plus two zero, n square minus a square y n zero, तो ये हमारे पास नेक्स्ट जो हमारी फाइनली इक्वेशन नंबर फिफ्थ आ चुकी है, ये हमारी इक्वेशन नंबर फाइव। अब देखिए हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर फाइव हमारे पास आ चुकी है। अब हमें यहां पर जो इक्वेशन फाइव है इसमें n की वैल्यू को पुट करना है, यानी कि हमें n की जगह पुट करना है वन टू थ्री। तो अब क्या करेंगे आप, put n equal to one comma two comma three comma four dash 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 in equation number five. अब इस इक्वेशन फाइव में n की वैल्यू को पुट करने जा रहा हूं मैं, ध्यान दीजिएगा क्या क्या आएगा। देखो n की वैल्यू को जब आप यहां पर पुट करेंगे तो देखो सबसे पहले इसमें इक्वेशन फिफ्थ में पुट करना, ध्यान दीजिएगा इक्वेशन फिफ्थ में ही पुट करना है। यहां पर जो ये इक्वेशन है हमारे पास इसी में आप पुट करेंगे, ठीक है। चलिए तो इक्वेशन फिफ्थ में पुट करने के बाद कितना आएगा, इस इक्वेशन को इंपॉर्टेंट है यहां पर पुट करना है। देखो अगर आप n की जगह वन पुट करेंगे तो देखो n प्लस टू यानी कि वन प्लस टू थ्री हो जाएगा, तो y3 की वैल्यू मिलेगी आपको। किसकी वैल्यू मिलेगी, y3 की वैल्यू मिलेगी। तो y3 जीरो। देखिए ध्यान दीजिए इस स्टेप को, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। अगर आप n की जगह वन पुट करने जा रहे हैं तो ये y3 हो जाएगा जीरो पे, x इक्वल टू जीरो पे। अब आपको क्या करना है, यहां भी n की जगह वन पुट करना है राइट साइड में, तो ये आ जाएगा आपके पास वन का स्क्वायर माइनस ए का स्क्वायर, और यहां पर भी पुट करेंगे तो ये आ जाएगा y one zero, y one zero. अब जरा ध्यान दीजिए y वन जीरो हम पहले ही कैलकुलेट कर चुके हैं, कितना आ रहा है, ये रहा y वन जीरो, ए आ रहा है हमारे पास। तो y वन जीरो की वैल्यू को ए पुट कर देंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी one square minus a square और बाहर आ जाएगा ए। कितना आ जाएगा बाहर, ए हमारे पास आ जाएगा, ठीक है ना। ए को हमने लिख दिया, ये हमारे पास आ गई किसकी वैल्यू, y3 की। नाउ अब n की जगह टू पुट करेंगे तो जब n की जगह टू पुट करेंगे तो टू प्लस टू हो जाएगा फोर, यानी कि y4 जीरो पे, y4 जीरो पे। अब देखिए क्या आएगा, ध्यान देना। अब इस इक्वेशन में मुझे n की जगह टू रखना है तो टू का स्क्वायर माइनस ए का स्क्वायर और यहां पर आ जाएगा y to, N की जगह टू जीरो। अब जरा y to zero की वैल्यू को चेक करो कितनी है, y to zero तो जीरो है, इसका मतलब ये वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। यानी कि वन रखने पे इतनी वैल्यू आ रही है, टू रखने पे जीरो वैल्यू आ रही है। अब पुट करते हैं थ्री को, अब नेक्स्ट नंबर हमारा क्या है, थ्री। जब आप इसमें थ्री को पुट करेंगे तो देखिए थ्री प्लस टू फाइव हो जाएगा, तो ये मेरे पास आएगा y five zero is equal to, और थ्री पुट कर रहे हैं तो यहां पर थ्री का स्क्वायर माइनस ए का स्क्वायर और ये वाई थ्री और जीरो। अब जरा वाई थ्री की वैल्यू को भी चेक करके पुट कर देते हैं। वाई थ्री कितना है, वाई थ्री ये रहा, one square minus a square a, one square minus a square a, तो इसको भी मैं यहीं पर पुट कर देता हूं, तो देखिए कितना आ जाएगा। पहले one square minus a square, एक मिनट यहां पर चलिए पहले देखिए three square minus a square और वाई थ्री की वैल्यू थी हमारे पास one square minus a square a, same order में पुट कर दिया मैंने जिस ऑर्डर में आ रहा है, ठीक। अब क्या करेंगे, y की वैल्यू हमने थ्री पुट कर दी, n की वैल्यू थ्री पुट कर दी, अब फोर को भी पुट करते हैं, तो फोर पुट करेंगे तो ये सिक्स आ जाएगा, y six is equal to, अब देखिए वाई सिक्स कितना आएगा, इसको ध्यान से देखें। अगर आप पुट कर रहे हैं सिक्स, सॉरी कितना पुट कर रहे हैं फोर, तो फोर जब आप इसमें पुट करेंगे तो four square minus a square आएगा पहले तो, four square minus a square. अब यहां पर आ जाएगा वाई फोर जीरो। अब वाई फोर जीरो को जरा देखते हैं क्या है, वाई फोर जीरो तो पहले से ही जीरो है, तो इसका मतलब ये ओवरऑल वैल्यू आ गई जीरो, ओवरऑल वैल्यू क्या आ गई जीरो। अब आगे क्या करना है उस पर जरा ध्यान देते हैं। देखिए हमारे पास लास्ट स्टेप में वाई सिक्स की वैल्यू ये आ रही है, ठीक है ना। चलिए मैं इसको दोबारा इधर लिख लेता हूं। देखो हमारे पास क्या आ रहा है, y six x equal to zero पर वैल्यू कैलकुलेट की हमने कितने, जीरो कैलकुलेट, ठीक है ना। यानी कि हमारे पास वैल्यू क्या आ गई, four square minus a square और वाई फोर जीरो पे ये वैल्यू हमारे पास आ रही है जीरो। अब जरा यहां पर ध्यान देना, देखो जब हम n की वैल्यू को इवन नंबर पुट कर रहे हैं, इवन, देखो हमने दो केस बनेंगे यहाँ पर ऑड और इवन के, तो जब हम y को n को इवन पुट कर रहे हैं, टू फोर पुट कर रहे हैं, तो देखो टू पुट करने पे भी जीरो आया, फोर पुट करने पे भी जीरो आया। अगर आप सिक्स पुट करेंगे तब भी जीरो आएगा, एट पुट करेंगे तब भी जीरो आएगा। इसका मतलब जब जब n की वैल्यू इवन होगी तब तब y की वैल्यू, y n की वैल्यू क्या आएगी, जीरो, y की वैल्यू क्या आएगी, जीरो आएगी। अब इसी को अगर हम आगे देखिए कंटिन्यू करें तो अब ध्यान देना जरा। अब देखो अब मैं क्या करता हूं, अब एक और पैटर्न को देखिए, यहाँ पर पैटर्न क्या बन रहा है, यहाँ पर पैटर्न को हमें देखना है। देखो जब यहाँ पर y3 है तो यहाँ पर वन का स्क्वायर है, यहाँ y4 है तो यहाँ टू का स्क्वायर है। इसका मतलब यहां पर अगर nth derivative होगा तो यहां n minus two होगा, देखिए थ्री है तो वन है, फोर है तो टू है, फाइव है तो थ्री है, सिक्स है तो फोर है। तो अगर n होगा तो कितना आ जाएगा, n minus two. तो इसी पैटर्न को देखिए मैं आगे बढ़ा रहा हूं। और एक और चीज, यहां पर सब नहीं होंगे, कुछ जीरो भी होंगे बीच के, है ना। तो अब देखो क्या क्या आएगा, ध्यान देना जरा। तो डैश डैश लिख देते हैं, सीधे हम लास्ट एनथ डेरिवेटिव की वैल्यू लिखते हैं, एनथ डेरिवेटिव की वैल्यू लिखते हैं। इसका मतलब ये है कि बीच के स्टेप हमने छोड़ दिए, हम सीधे लास्ट स्टेप पे जा रहे हैं जिसमें हम लिखेंगे वाई एन। अब ध्यान देना वाई एन कितना आएगा। देखिए वाई एन मतलब हम इस फॉर्मूले को, इस सीक्वेंस को जनरलाइज कर रहे हैं, इस पैटर्न को जनरलाइज कर रहे हैं, तो हमारे पास मिलेगा वाई एन। अब ध्यान देना जरा वाई एन कितना आएगा। देखिए वाई एन में आएंगे दो चीजें, क्या आएंगी, जब जब एन इवन नंबर होगा तो वाई एन की वैल्यू आएगी जीरो, वाई एन की वैल्यू आएगी जीरो। कब आएगी, when n is even, ठीक है। जब एन इवन होगा तो वाई एन जीरो आएगा, और जब एन ऑड होगा तो तब देखते हैं क्या आएगा। देखिए ऑड होने पे ये आ रही टर्म, यानी कि ऑड पे one square minus a square into a. फिर आगे देखो कौन कौन से स्टेप को चेक करना है, मैं मार्क कर देता हूं। हमें अब ऑड के लिए क्या देखना है, देखिए ऑड में हमारा एक तो ये लाइन आ गई, देखिए ऑड में ये आ गया, उसके बाद ऑड में ये हमारे पास आ गया। थोड़ा सा ध्यान से देखें, देखिए पैटर्न को बनाने की कोशिश करेंगे। देखिए ये हमारे ऑड वाला पैटर्न है, अब इसको आगे बढ़ाना है तो अब जरा ध्यान देना। देखिए यहाँ वाई थ्री है तो यहाँ मतलब यहाँ थ्री है, तीन बार डेरिवेटिव डिफरेंशिएशन किया तो यहाँ वन का स्क्वायर आ रहा है, फाइव बार कर रहे हैं तो यहाँ थ्री का स्क्वायर आ रहा है। इसका मतलब अगर हम इसको एन टाइम्स करेंगे, अगर इसको एन टाइम्स करेंगे तो क्या हमारा पहला ब्रैकेट में एन माइनस टू का स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर आएगा। देखिए क्या आएगा, एन एन माइनस टू का स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर, क्या पहली टर्म यही आएगी? जरा ध्यान से देखें क्यों आएगी, क्योंकि देखिए जब यहाँ फाइव है तो यहाँ थ्री है, यानी कि फाइव माइनस टू, तो यहाँ अगर एन होगा, यहाँ अगर एन होगा तो यहाँ एन माइनस टू होगा, तो एन माइनस टू ए का स्क्वायर। अगली टर्म देखें जरा, नेक्स्ट टर्म क्या आ रही है हमारी, आ, उसके बाद one square minus a square, one square minus a square, यानी कि ये दो दो कम होते जा रहा है। तो इसकी जो अगली टर्म आएगी वो क्या होगी, एन माइनस फोर का square minus a square, n minus four का स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर, ये नेक्स्ट टर्म आ गई। अब डैश डैश करेंगे और एंड में देखो क्या आ जाएगा, एंड में तो फिर यही चलेगा, Three a square minus a square one square minus a square into a, तो हमारे पास एंड में नंबर क्या आएंगे, three square minus a square one square minus a square into a. ठीक, ये कब है, when n is odd, when n is odd. तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर वन जो है वो कंप्लीट हो गया है। ठीक है, इसका फाइनली हमारे पास जो आंसर है वो आ चुका है कि जब n even है और n odd है तो हमारे पास nth derivative क्या आएगा। This is a complete question. देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर इस क्वेश्चन की मैं बात करूं तो अगर आप पिछले केवल अगर आप प्रीवियस फाइव इयर्स के क्वेश्चंस पेपर उठा के देखें AKTU के, ठीक है, AKTU के प्रीवियस फाइव इयर्स के क्वेश्चंस पेपर, तो उस क्वेश्चन पेपर में ये क्वेश्चन दो बार आ चुका है। देखिए AKTU में जनरली जो क्वेश्चंस आते हैं सब ऐसे ही आते हैं। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको वाई एन कैलकुलेट करना है x इक्वल टू जीरो पे, तो आप दो ध्यान दो चीज देखिए, एक ही क्वेश्चन को दो तरीके से पूछा जा सकता है। कैसे, एक तो ये if y equal to is this and देखिए अगर y equal to sine a sine inverse x है तो प्रूव that, ये प्रूव कराएंगे आपसे, ये जो एक्सप्रेशन है। तो एक तो ये यहां तक पूछा जा सकता है, और कई बार इसी क्वेश्चन को दो नंबर में भी पूछ लेते हैं। तो दो नंबर में देखिए आपसे क्या पूछा जाएगा, दो नंबर में आपको ये दे देंगे y equal to sine a sine inverse x और कहेंगे prove that, prove that one minus x square y two x y one plus a square y equal to zero, ये प्रूव करने के लिए आ सकता है। तो अगर यहां तक आएगा तो ये दो मार्क्स का क्वेश्चन है, यहां तक आएगा तो ये आपका जो भी आपका टेन या सेवन मार्क्स, इस बार जनरली सेवन मार्क्स का क्वेश्चन आएगा तो ये सेवन मार्क्स का है, नहीं तो ये टेन मार्क्स में आता था यहां तक। ठीक, और अगर पूरा भी आएगा तब भी वो सेवन या टेन में ही होगा, ऐसा नहीं कि अब मार्क्स बढ़ जाएगा, लेकिन इस क्वेश्चन को दो तरीके से पूछा जाता है। तो मेरे ख्याल से सभी को ये समझ में आ गया होगा क्वेश्चन। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा y equal to sine inverse x का whole square, prove that one minus x square y n plus two minus two n plus one x y n plus one minus n square y n equal to zero. Also find, देखिए यहां पर मैंने लिख दिया, नीचे क्वेश्चन छूट गया था, also find the nth derivative of y for x equal to zero, यानी कि आपको y का nth derivative भी फाइंड करना है। कब फाइंड करना है, जब आपके x की वैल्यू क्या है, जीरो है। तो चलिए इसको कैलकुलेट करते हैं और इसका nth derivative find करते हैं एट x equal to zero. ध्यान दीजिए, देखिए तो यहां पर वैल्यू को फाइंड आउट करता हूं, देखिए कितनी वैल्यू आएगी हमारे पास। देखो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। क्वेश्चन क्या है हमारा, पहला स्टेप क्या आएगा, y equal to sine inverse x का होल स्क्वायर, और ये हमारी इक्वेशन नंबर वन भी होगी, साइन इनवर्स x का होल स्क्वायर। तो पहला स्टेप क्या है कि equate the given function equal to y, तो हमें पहले से ही फंक्शन y इक्वल टू दिया हुआ है। अब क्या करेंगे, यहां से differentiate it with respect to x, तो हम यहां से y1 को कैलकुलेट करेंगे। तो देखिए y1 कितना आ जाएगा, y1 is equal to two times of sine inverse x देखिए अभी मैंने साइन इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर था तो हमने पावर का डिफ्रेंशिएशन कर दिया, पावर हमारे पास मल्टीप्लीकेशन में आ गई। अब हमें साइन इनवर्स एक्स का भी डिफ्रेंशिएशन करना है क्योंकि हमें चेन रूल लगाना है। तो साइन इनवर्स एक्स का डिफ्रेंशिएशन होता है वन अपॉन अंडर रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर। ठीक, ये हमारे पास आ गई इक्वेशन नंबर टू। अब हम चलेंगे इक्वेशन नंबर थ्री पे। तो देखिए इक्वेशन नंबर थ्री क्या होगी, इसको अब थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं पहले एक बार और डिफ्रेंशिएशन करने से पहले रूट वाले को लेफ्ट में ले आते हैं, तो ये हमारे पास आ जाएगा under root one minus x square y one is equal to two times of sine inverse x. देखिए इसको मैं इधर ले आया और यहां क्या बच गया मेरे पास, टू साइन इनवर्स एक्स। अब क्या करेंगे, squaring both side. Now squaring both side, दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे, स्क्वायरिंग बोथ साइड। आप चाहे तो डायरेक्ट भी डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं एक बार और, पर मैं पहले इसको स्क्वायरिंग कर लेता हूं और उसके बाद इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे। देखिए अगर आप इसको स्क्वायरिंग करेंगे दोनों साइड में तो आप अगर ध्यान दें तो यहाँ पर रूट हट जाएगा, तो ये हमारे पास आ जाएगा one minus x square y one का स्क्वायर is equal to two का स्क्वायर हो जाएगा फोर और साइन इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर। अब ध्यान देना जरा, साइन इनवर्स एक्स का होल स्क्वायर किसके इक्वल था, वाई के, तो क्या मैं इसकी जगह पर वाई पुट कर सकता हूं? डेफिनेटली। तो वाई को पुट करते हैं तो one minus x square y one square is equal to four y, ये हमारे पास आ जाएगा नेक्स्ट एक्सप्रेशन। अब हमें करना है इसको differentiate. Now again differentiate with respect to x, again differentiate with respect to x. एक बार और x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे तो देखिए कितना आएगा। फर्स्ट फंक्शन को छोड़ दीजिए, वन प्रोडक्ट रूल लगाएंगे, वन माइनस एक्स स्क्वायर और वाई वन का डिफरेंशिएशन हो जाएगा two y one y two, two y one y two, क्योंकि वाई वन में प्रोडक्ट रूल चेन रूल लगाना पड़ेगा, प्लस देखिए अब प्रोडक्ट रूल लगा रहे हैं तो फर्स्ट को छोड़ दिया, सेकंड का डिफरेंशिएशन प्लस, अब सेकंड को छोड़ देंगे और फर्स्ट वाले का डिफरेंशिएशन, तो फर्स्ट वाले का वन का डिफरेंशिएशन जीरो और एक्स स्क्वायर का टू एक्स, तो ये आ जाएगा माइनस का two x is equal to four. Y का डिफरेंशिएशन करोगे तो वाई वन आ जाएगा, कितना आ जाएगा वाई वन। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिखते हैं तो देखिए कितना आ रहा है ये, यहां पर अगर इसको सिंप्लीफाई करें, चलिए तो एक चीज और, यहां पर देखो two y one again common आ रहा है, देखो यहां भी टू वाई वन है, यहां भी टू वाई वन है और यहां भी टू वाई वन है। तो मैं एक काम करता हूं टू वाई वन को कॉमन ले लेता हूं। अंदर देखो क्या बचेगा, यहाँ टू वाई वन कॉमन आ गया, आपका बचा one minus x square, one minus x square y two, यहां पर देखो माइनस कॉमन आ जाएगा और टू तो माइनस साइन आएगा, प्लस माइनस माइनस, टू पहले ही कॉमन ले चुके हैं हम लोग, वाई वन भी कॉमन ले चुके हैं, तो यहां पर बचेगा एक तो x और एक वाई वन, तो माइनस एक्स वाई वन, और इस फोर वाई वन को भी मैं लेफ्ट में ले आता हूं, चलिए अभी उधर ही रखते हैं। चलिए पहले देखिए फोर वाई वन में से मैं एक काम करता हूँ, टू वाई वन को अलग कर लेता हूँ, तो कितना बचेगा ब्रैकेट में, टू ही बचेगा। तो फोर वाई वन को two y one into two लिख सकते हैं, और यहाँ टू वाई वन से टू वाई वन हो गया कैंसिल आउट, और हमारे पास जो अब नेक्स्ट एक्सप्रेशन आएगा उस पर जरा ध्यान दीजिए क्या होगा। देखिए नेक्स्ट एक्सप्रेशन, देखिए ये हमारे पास आ जाएगा one minus one minus one minus x square y two, one minus x square y two minus x y one, x y one, और यहां पर बचेगा इक्वल टू में टू, और इसको मैं ले आता हूं लेफ्ट में, टू को भी ले आते हैं लेफ्ट में, तो ये हमारे पास आ गया one minus x square y two minus x y one and minus two is equal to zero. क्या यहां तक सभी को समझ में आ गया? अब ये हमारी कौन सी इक्वेशन आ गई, equation number two, this is the equation number two, equation number two. अब हम चलते हैं नेक्स्ट आगे स्टेप पे। अब क्या करना है, देखिए हम इसको दो बार डिफ्रेंशिएट कर चुके हैं, यानी कि हम कौन से स्टेप पर पहुंच चुके हैं, देखो जरा, हम अगेन डिफ्रेंशिएट वाई टू। अब हमें क्या करना है, next step apply Leibniz theorem. Now differentiate it with respect to x n times by Leibniz theorem. तो अब हम इसको Leibniz theorem से डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो आप यहां पर लिखेंगे apply Leibniz theorem, apply Leibniz theorem. तो Leibniz theorem को अप्लाई करके देखिए क्या आने वाला है आपके पास। देखिए Leibniz theorem, Leibniz theorem अब यहाँ पर मैं डायरेक्ट अप्लाई कर रहा हूं, आपको बता चुका हूं, बहुत बार बता चुका हूं कि कैसे Leibniz theorem को अप्लाई करना है। Leibniz theorem क्या है आपके पास वो भी मैं आपको लिखवा चुका हूं। चलिए अब मैं डायरेक्ट देखो यहाँ पर अप्लाई करता हूं, कितना आएगा जरा ध्यान देना, एन सी जीरो वाई, देखिए u किसको मानेंगे y2 को, और v किसको मानेंगे वन माइनस एक्स स्क्वायर को, क्यों मानेंगे ये सब मैं आपको बता चुका हूं। चलिए तो y2 का डिफरेंशिएशन n टाइम्स करेंगे तो y n प्लस टू हो जाएगा, और पहली बार में v का डिफरेंशिएशन नहीं करते हैं तो इसको हम वन माइनस एक्स स्क्वायर लिखेंगे। ध्यान देना ये u मान लिया मैंने और ये v मान लिया, ठीक। तो एन सी जीरो पहली बार में u का डिफरेंशिएशन n टाइम्स करते हैं तो y n प्लस टू हो जाएगा, और v का डिफरेंशिएशन पहली बार में नहीं करते हैं तो ये v आ जाएगा। प्लस सेकंड टर्म देखो Leibniz theorem की, एन सी वन, ठीक। अब हम y को, जो हमारा y2 है इसको, अब यहां पर हमने देखो कितनी बार डिफरेंशिएट किया था n टाइम, तो ये n प्लस टू हो गया था। अब हम एक बार कम डिफरेंशिएट करेंगे, यानी कि यहां पर n प्लस टू है तो यहां पर n प्लस वन आएगा, और इस बार v को एक बार डिफरेंशिएट करेंगे तो अगर आप वन माइनस एक्स स्क्वायर को एक बार डिफरेंशिएशन कर देते हैं तो ये माइनस टू एक्स आ जाएगा प्लस। अब और आगे चलते हैं, अब हमें क्या करना है, अब एन सी टू आएगा, N C two और वाई एन आएगा, क्योंकि अब हमें एक बार मतलब डिफ्रेंशिएशन आपको देखिए u का डिफ्रेंशिएशन कम करते जाना, पहली बार में n टाइम्स, दूसरी बार में एक कम, फिर एक कम, तो एक एक वैल्यू एक एक कम होता जाएगा और v की वैल्यू एक एक बढ़ती जाएगी। यानी कि यहाँ डिफ्रेंशिएशन नहीं किया, यहाँ एक बार किया, यहाँ दो बार करेंगे। तो अगर आप माइनस टू एक्स का एक बार और कर देंगे तो इसका दो बार हो जाएगा, तो माइनस टू का एक बार और करेंगे तो माइनस टू आ जाएगा। और इसके आगे अब Leibniz theorem की कोई टर्म नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? क्योंकि अगली टर्म होगी जीरो। अगली टर्म क्या होगी? जीरो होगी। तो नेक्स्ट टर्म जीरो होगी। चलिए, तो हमने जो अपनी Leibniz theorem है कहां पर अप्लाई कर दिया Leibniz theorem को? इस वाली टर्म में अप्लाई कर दिया। ठीक है, अब अप्लाई करेंगे इस टर्म में, अब अप्लाई करेंगे इस टर्म में, क्योंकि हम Leibniz theorem को तब अप्लाई करते हैं जब दो फंक्शन प्रोडक्ट में हो, दो फंक्शन प्रोडक्ट में हो और उनको एन टाइम्स डिफरेंशिएट करना हो। चलिए, तो सेकंड पार्ट में पहले माइनस आ रहा है तो मैं माइनस को बाहर लिख लेता हूं। हाँ, तो यहां पर भी हमारा u क्या होगा y1 और x, v क्या होगा x। तो हम क्या करेंगे यहां पर nc0, nc0 y का डिफरेंशिएशन n टाइम्स, तो यहां पर y1 है उसको n टाइम्स डिफरेंशिएट करेंगे तो yn प्लस वन आ जाएगा। ठीक, अब u, u कितना हमारे पास, सॉरी u तो y1 था उसका हो गया, v हमारे पास x है तो x हमारे पास ऐसे ही रहेगा इनटू में x। चलिए पहली टर्म हो गई। अब हमारे पास next term, second term nc1 yn, y को कितनी बार करेंगे n टाइम्स, क्योंकि हमारा yn प्लस वन था तो वहां पर n आ जाएगा। और अब v हमारे पास x है, x को एक बार डिफरेंशिएशन करेंगे तो वन आ जाएगा। और इसके आगे कोई Leibniz theorem की टर्म्स नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? क्योंकि आगे अगर हम उसको डिफरेंशिएट करने जाएंगे तो प्रॉब्लम क्या आएगी कि हमारे पास v का डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा, तो आगे की सारी टर्म जीरो। उसके बाद माइनस टू, टू का डिफरेंशिएशन करेंगे, देखिए टू का डिफरेंशिएशन करेंगे तो जीरो ही आ जाएगा पहली बार में ही, और हमें तो एन टाइम्स करना है, तो इसलिए ये हो गया जीरो इक्वल टू में जीरो। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं तो हमारा जो थ्योरम है Leibniz theorem वो स्टेटमेंट आ चुका है। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं तो एन सी जीरो की वैल्यू क्या होगी, वन होगी। N C zero one, N C one n, N C two n into n minus one upon two, तो इस तरह से सारी वैल्यूज को पुट करेंगे। तो यहां पर देखो क्या आएगा मेरे पास, पहले मैं लिख लेता हूं वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है, ये एन सी जीरो वन हो गया और y n plus two, y n plus two. Next देखो प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो एक तो हमारे पास टू है यहाँ पर, एन सी वन एन हो जाएगा तो टू एन, और यहाँ एक्स भी है, और ये आ गया y n plus one, y n plus one. और आगे चलते हैं, और आगे अगर हम चलें, देखिए अगेन हमारे पास यहाँ माइनस है यहाँ प्लस है, तो माइनस साइन आएगा पहले तो, और एन सी टू की वैल्यू होती है n into n minus one upon two y n इंटू में टू, और टू से टू यहाँ कैंसिल आउट हो जाएगा। नाउ अब ये माइनस लगा है बाहर तो मैं सीधे माइनस से अंदर मल्टीप्लाई कर देता हूँ। एन सी जीरो वन होगा तो ये आपका आ गया x y n plus one plus minus minus, ये एन सी वन एन होगा तो n y n is equal to में जीरो। ये हमारे पास आया एक्सप्रेशन। अब इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करते हैं और देखते हैं क्या आएगा। देखो कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, वाई एन प्लस वन के terms, y n plus one के टर्म एक साथ, वाई एन और वाई एन टर्म्स एक साथ। तो देखिए कितना आएगा, one minus x square y n plus two minus two n x y n plus one, n plus one और वाई प्लस वन की एन प्लस वन की एक टर्म और है, इसको भी एक साथ लिख देता हूं, x y n plus one. अब वाई वन वाई एन वाली टर्म्स माइनस, देखिए वाई एन की यहाँ पर दो टर्म है, एक तो ये दिखाई दे रही मुझे और एक ये दिखाई दे रही। तो पहले मैं क्या करूंगा, इसको थोड़ा मल्टीप्लाई भी कर लेते हैं। तो एन का मल्टीप्लाई एन में करेंगे तो एन स्क्वायर आ जाएगा और वाई एन आ जाएगा, ठीक है। अब माइनस एन का मल्टीप्लाई माइनस वन में करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो प्लस एन वाई एन, ठीक। आगे क्या बचा, माइनस में n y n is equal to में जीरो, और आप ध्यान दीजिए दोनों हो गए कैंसिल। अब जो बचा हमारे पास ये बचा है, इसमें से y, इसमें से ये कॉमन ले लेंगे तो देखिए हमारे पास नेक्स्ट स्टेप में क्या आएगा। नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास आ जाएगा one minus x square y n plus two minus, देखिए मैं यहां से माइनस भी कॉमन ले रहा हूं, एक्स भी कॉमन ले रहा हूं और वाई एन प्लस वन भी कॉमन ले रहा हूं, तो यहां पर मेरे पास आएगा two n plus one, two n plus one x y n plus one, n plus one minus two n plus one x y n plus one, ठीक। चलिए यहां से ये कॉमन ले लिया हमने इन दोनों में से। आगे क्या बचा, आगे हमारे पास बचा माइनस में n square y n is equal to में जीरो, इज इक्वल टू में जीरो। देखिए जरा जो प्रूव करना था वो आ गया क्या, one minus x square y n plus two minus two n plus one x y n plus one minus n square y n equal to zero, यानी कि एक पार्ट तो हमारा प्रूफ हो गया है ना, एक पार्ट हमारा प्रूफ हो गया। ये लीजिए। अब हमें आगे चलना है, ठीक है ना, अब हमें इसके आगे चलना है और आगे हमें क्या करना है, find the nth derivative of y for x equal to zero. तो अब नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, देखिए कैसे फाइंड करेंगे nth डेरिवेटिव। अब आपके पास देखिए इक्वेशन पे ध्यान देते हैं, पहले इक्वेशन कहाँ का है हमारे पास, वन, इक्वेशन नंबर वन टू, अच्छा ये इक्वेशन थ्री है, ये जो इक्वेशन है ये थ्री है, this is equation number three, ठीक है ना, थर्ड इक्वेशन, और ये हो गई हमारे पास इक्वेशन नंबर फोर। अब हमें इन चारों इक्वेशन में n की वैल्यूज को पुट करना है, तो n की वैल्यूज को पुट करते हैं जल्दी से और देखिए कितना आएगा ना। Put Put n equal to, sorry n नहीं, अभी पहले हम x पुट करेंगे, x zero, put x equal to zero in equation one two three and four। चारों इक्वेशन में आप x की वैल्यू को जीरो पुट कर दीजिए और जीरो पुट करने के बाद देखिए आपको क्या क्या मिलेगा। सबसे पहले आप इक्वेशन वन में पुट करेंगे तो वन हमारी y के इक्वल में होगी, तो यानी कि y की वैल्यू जीरो पे देखते हैं कितनी आ रही है, चेक करें। हाँ, ये इक्वेशन वन है, y की वैल्यू जीरो पे, sine inverse zero, sine inverse zero zero होता है तो जीरो आ गई पहली वैल्यू, दिस इज जीरो. और आगे चलते हैं, उसके बाद इक्वेशन टू में पुट करेंगे x को जीरो, देखो जीरो पुट करने पे ये कितना आ जाएगा वन, और यहाँ ये आ जाएगा जीरो, यानी कि ओवरऑल पूरा जीरो। देखिए जब मल्टीप्लाई में जीरो आ गया तो सब जीरो, यानी कि y1 भी जीरो, y1 की वैल्यू x इक्वल टू जीरो पे जीरो आ गई। अब चलते हैं नेक्स्ट पे, इक्वेशन नंबर थर्ड में, इक्वेशन नंबर थर्ड में अब यहाँ पर जरा x को जीरो पुट करो तो देखो x जीरो पुट करने पे y2 आएगा, ये जीरो हो जाएगा और ये आ जाएगा टू और उधर जाके प्लस टू, यानी कि यहाँ पर टू आ जाएगा हमारे पास। तो y2 में जब आप जीरो पुट करने जाएंगे तो आपके पास वैल्यू आएगी टू, कितनी आएगी टू। अब कहाँ पुट करना है, अब इक्वेशन फोर्थ में पुट करना है, y को जीरो, x को जीरो, तो देखिए ये जीरो पुट कर देंगे तो y n प्लस टू बचेगा, y n प्लस टू, और y n प्लस टू की वैल्यू को हम फाइंड करेंगे जीरो पे, तो देखिए कितनी आएगी यहाँ पर y n प्लस टू, तो ये हमारे पास जीरो पे कैलकुलेट कर रहा हूं मैं इसको, ये वाली टर्म जीरो हो जाएगी पूरी पूरी, ये बचेगी एन स्क्वायर वाई एन, इसको राइट साइड में ले जाते हैं तो ये हमारे पास आ जाएगा एन स्क्वायर वाई एन, कहां पे जीरो, वाई एन जीरो पे। तो ये जो हमारे पास इक्वेशन आई है यही हमारे पास इक्वेशन नंबर फिफ्थ है और इसी का यूज करके हम रिजल्ट को फाइंड आउट करेंगे। This is equation number five, equation number five. Now अब क्या करना है, अब ध्यान दीजिए, देखिए क्या करेंगे। Now put n equal to one comma two comma three comma four dash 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 in equation five. देखिए आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं कि एक बार आप n को ऑड पुट करें और एक बार आप इवन पुट करें, तो एक ही बात है, मैं एक साथ कर रहा हूं, आप अलग अलग भी कर सकते हैं। चलिए, तो n equal to one two three in equation five ये पुट करेंगे और देखेंगे वैल्यू क्या आएगी। तो जरा वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं कितनी आ रही है, ध्यान दीजिए। देखिए अगर मैं यहां पर n की जगह वन पुट कर दूं, अगर मैं यहां पर n की जगह पर वन पुट कर दूं तो कितना आएगा मेरे पास, देखिए वाई थ्री सबसे पहले मिलेगा मुझे वाई थ्री जीरो पे, कितना आ जाएगा, इधर भी जरा एन की जगह वन पुट करो तो ये वन का स्क्वायर और वाई वन जीरो पे कितनी वैल्यू आ रही है, one square y one zero पे, वाई वन जीरो हम पहले कैलकुलेट कर चुके हैं, जीरो है तो इसका मतलब ये तो जीरो आ गया, कितना आ गया, जीरो। नेक्स्ट वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं, नेक्स्ट वैल्यू देखिए कितनी है। अब आगे चले एन की वैल्यू को टू पुट करते हैं, इसमें क्या पुट करते हैं, टू। तो देखिए टू पुट करने पे वाई फोर आ जाएगा और वाई फोर की वैल्यू जीरो पे कितनी आएगी, टू का स्क्वायर, एन की जगह टू पुट करेंगे, वाई टू जीरो, यानी कि वाई टू जीरो की वैल्यू कितनी है जरा ध्यान दीजिए, टू है, तो वाई टू जीरो की वैल्यू टू है और ये टू स्क्वायर है तो यानी कि टू स्क्वायर इंटू टू ये वैल्यू आ जाएगी, यानी कि इवन पे वाई वाई फोर की वैल्यू आ रही टू का स्क्वायर डॉट टू। आगे चलते हैं, अब हम पुट करते हैं वाई को, एन को थ्री, तो थ्री पुट करेंगे तो वाई फाइव आएगा और वाई फाइव जीरो पे देखते हैं कितना आ रहा है, वाई फाइव है ना, यानी कि एन को हमने थ्री पुट किया है तो यहां तो आपके पास आ जाएगा थ्री का स्क्वायर और ये हो जाएगा वाई थ्री और ये हो जाएगा जीरो। तो वाई थ्री की वैल्यू जीरो पे कितनी है, वाई थ्री की वैल्यू तो जीरो है, तो ये फिर से जीरो आ गई। ठीक, अब आगे चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। नेक्स्ट स्टेप पे हमें पुट करना है, आ, कितना पुट करेंगे अब, n equal to three put कर दिया, अब पुट करेंगे n इक्वल टू फोर। तो फोर पुट करने में देखो ये कितना हो जाएगा, वाई सिक्स हो जाएगा। तो वाई सिक्स की वैल्यू जीरो पे कितनी आएगी, यानी कि एन को फोर पुट किया है तो फोर का स्क्वायर, फोर का square y four zero, y four zero, और वाई फोर जीरो कितना है पहले ही निकाल चुके हैं हम, वाई फोर जीरो है टू का स्क्वायर इंटू टू, तो देखो ये कितना आ जाएगा, ये आपके पास आ जाएगा फोर का स्क्वायर, और वाई फोर जीरो की वैल्यू को भी अगर मैं पुट कर दूं तो डॉट टू स्क्वायर और डॉट टू। देखो पैटर्न पता चल गया है, यहां पर पैटर्न पता चल गया है। क्या पैटर्न पता चल गया है, अगर आप ध्यान दें यहाँ पर तो पैटर्न हमारे पास ये बन रहा है कि जो ऑड वाले हैं वो जीरो है इस बार। देखिए ऑड वाली टर्म्स क्या है, जीरो है। यहां ध्यान दीजिए, odd zero odd zero, odd वाली टर्म जीरो है और इवन वाली टर्म जीरो नहीं है। इवन वाले में पैटर्न बन रहा है देखो, और क्या पैटर्न बन रहा है देखो, जब यहां पर वाई फोर था तो यहां पर टू का स्क्वायर इंटू टू था, जब यहां पर वाई सिक्स आया तो यहां पर फोर का स्क्वायर इंटू टू का स्क्वायर इंटू टू आ रहा है। इसका मतलब यहां सिक्स है तो यहां फोर से स्टार्ट हो रहा है, यहां फोर है तो यहां टू से स्टार्ट हो रहा है। अब अगर आगे एट होगा तो वो सिक्स से स्टार्ट होगा, टेन होगा तो वो आगे एट से स्टार्ट होगा। तो हमारे पास अब हम सीधे लास्ट स्टेप पे चलते हैं, सीधा एनथ डेरिवेटिव फाइंड आउट करते हैं x इक्वल टू जीरो पे। तो देखिए एनथ डेरिवेटिव क्या आएगा x इक्वल टू जीरो पे, जरा ध्यान दीजिए इधर देखिए, y n, y n is equal to देखें जरा, सबसे पहले मैं जीरो वाला ही लिख देता हूं। जीरो वाला, जीरो कब आ रहा है? ऑड पे, यानी कि वाई एन की वैल्यू जीरो आ रही है, और कब आ रही है? When when n is odd, when n is odd, ठीक है। अच्छा, अब इस पे ध्यान देते हैं। देखिए यहां पर क्या है, जब यहां पर सिक्स है तो वहां पर फोर है, तो यहां पर अगर n होगा तो क्या आपको नहीं लगता यहां पर n माइनस टू का स्क्वायर होगा? तो n माइनस टू का स्क्वायर, n माइनस टू का स्क्वायर। उसके बाद हम आगे चलें, अगर और आगे चलें, देखिए यहां पर अगर, हाँ यहां पर सिक्स है वहां फोर है, तो यहां n माइनस टू होगा। अगर नेक्स्ट टर्म मैं लिखना चाहूं तो नेक्स्ट टर्म क्या आपको नहीं लगता दो और कम हो जाएगी, यानी कि n माइनस फोर का स्क्वायर। और ऐसे ही चलते जाएंगे डैश डैश डैश, तो लास्ट में हमें मिलेगा फोर का स्क्वायर डॉट टू का स्क्वायर डॉट। ये कब है? When n is even, जब n हमारे पास क्या है? इवन है। तो इवन होने पे हमें ये वाला पैटर्न मिल रहा है और ऑड होने पे हमें ऊपर वाला पैटर्न मिल रहा है। क्या ये आपको अब समझ में आ गया है? बहुत सिंपल है, ठीक है ना, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, ठीक, बस थोड़ा सा लेंथी था, ठीक। तो यहां पर हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है, ठीक। और ये जो क्वेश्चन एग्जाम में AKTU में पूछा जाता है, है ना, तो मैक्सिमम मार्क्स में ही पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये जो जितने भी क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूँ सब बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप AKTU के प्रीवियस ईयर के पेपर उठा के देखेंगे तो सब जगह आपको यही क्वेश्चंस जो है मिलेंगे, ठीक। अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, y इक्वल टू ई की power m cos inverse x so that one minus x square y n plus two. तो इसमें पहले प्रूव करना है और उसके बाद फिर से अगेन आपको y n कैलकुलेट करना है x इक्वल टू जीरो पे, x इक्वल टू जीरो पे। देखिए सभी क्वेश्चन ऐसे ही एक ही जैसे हैं, सब एक जैसे हैं, ज्यादा अंतर नहीं है, स्टेप वही है, सब कॉमन स्टेप है, ठीक। चलिए तो अब मैं यहां पर आपको कराता हूं इसको भी, देखिए कितना आएगा, कैसे स्टार्ट करेंगे। अब तो मेरे ख्याल से आप लोगों को आ गया होगा कैसे स्टार्ट करना है यहां पर। और देखिए ऐसा ही जस्ट इसके जैसा ही क्वेश्चन मैंने आपको लास्ट लेक्चर में कराया था, है ना, जहां पर e की पावर में m साइन इनवर्स x ऐसा कुछ करके क्वेश्चन था और वहां पर हमें ये प्रूव करना था। देखिए यहां तक अगर प्रूव करने के लिए आए तो स्टेप चार ही स्टेप करने होते हैं आपको, लेकिन अगर y n equal to zero आ जाए तो आपको टोटल सिक्स स्टेप हो जाते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करने के। तो चलिए स्टेप नंबर वन हमारा जो पहला स्टेप होगा वो क्या होगा, पहली इक्वेशन हमारे पास आ जाएगी y इक्वल टू ई की power m cos inverse x, ये हमारी होगी equation number one, equation number one. अब चलते हैं आगे, क्या करना है, अब इसको करना है differentiate with respect to x, यानी कि हमें फाइंड करना है y1, और y1 देखिए क्या होगा, देखिए e की पावर x का डिफरेंशिएशन e की पावर x ही होता है, तो अगर मैं इसका डिफरेंशिएशन करूंगा एक बार तो ये e की पावर में m cos इनवर्स x ही आएगा।
लेकिन अब हमें चेन रूल लगाना है, अब हम पावर का डिफरेंशिएशन करेंगे, मतलब अब हम m cos inverse x का डिफरेंशिएशन करेंगे तो मल्टीप्लाई में आ जाएगा m, ठीक है। अब cos inverse x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, minus one upon under root में वन माइनस एक्स स्क्वायर, तो minus one upon under root में वन माइनस एक्स स्क्वायर, ये हो गई हमारी इक्वेशन नंबर टू। अब इसको जरा थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, जैसा हम करते आ रहे हैं, तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो देखिए कितना आ जाएगा। इसको इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो ये आ जाएगा अंडर रूट में वन माइनस एक्स स्क्वायर और मल्टीप्लाई में आ जाएगा y one is equal to, इधर देखो m into minus one minus m e की power m cos inverse x, ये मेरे पास आ जाएगा, ठीक है ना, माइनस एम ई की पावर कॉस इनवर्स एक्स, इधर मैंने इसको मल्टीप्लाई कर दिया। अब आप ध्यान दें तो ये e की पावर कॉस इनवर्स एक्स वापस रिपीट हो गया, तो क्या मैं इसकी जगह y पुट कर सकता हूं? तो डेफिनेटली हम इसकी जगह y पुट कर सकते हैं। तो अब हम इसकी जगह पुट करेंगे y की वैल्यू। देखिए तो ये मेरे पास आ जाएगा one minus x square under root में है और y one is equal to minus m y. अब मैं क्या करूंगा, अब मैं करूंगा squaring both side. Now squaring both side, देखिए बहुत सिंपल फिक्स स्टेप है, स्क्वायरिंग बोथ साइड, कुछ करना ही नहीं है, एक ही जैसे स्टेप है सारे क्वेश्चन में, सिर्फ कैलकुलेशन का डिफरेंस है, बाकी कोई और डिफरेंस है ही नहीं, ठीक है ना। तो हमारे पास यहाँ पर स्क्वायरिंग बोथ साइड, तो देखिए दोनों तरफ मैं इसमें स्क्वायरिंग कर देता हूं, स्क्वायरिंग बोथ साइड कितना आएगा, one minus x square root हट जाएगा और वाई वन का स्क्वायर हो जाएगा, इधर एम स्क्वायर और वाई स्क्वायर। देखिए स्क्वायर करने पे माइनस का प्लस बन गया, एम स्क्वायर हो गया, वाई स्क्वायर हो गया। अब हम क्या करेंगे, अब नाउ डिफ्रेंशिएट इट अगेन, दोबारा इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो अब यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आपको प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा, तो इसमें प्रोडक्ट रूल लगाएंगे पहले। और चलिए तो पहले फंक्शन को ऐसे ही छोड़ देंगे, वन माइनस एक्स स्क्वायर, दूसरे का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो टू वाई वन और वाई टू प्लस, अब सेकंड को ऐसे ही छोड़ देंगे, वाई वन स्क्वायर और पहले का डिफ्रेंशिएशन करेंगे जो कि माइनस टू एक्स होगा, राइट साइड में जाएंगे, एम स्क्वायर कांस्टेंट है ऐसे ही लिखेंगे, वाई स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा two y into y one, two y into y one. अब जरा ध्यान दें, two y one two y one सब में कॉमन आ रहा है तो उसको मैं कॉमन ले लेता हूं, तो टू वाई वन को कॉमन लेंगे। देखिए अगर आप ध्यान दें तीनों ही क्वेश्चन में सारे स्टेप एक ही जैसे हैं। टू वाई वन को कॉमन ले लिया तो one minus x square y two, और यहां पर देखो क्या आ जाएगा, वो टू वाई वन कॉमन आ चुका है, यहां से टू कॉमन आ गया, वाई वन कॉमन आ गया, तो एक एक्स और एक वाई वन बचा, माइनस एक्स वाई वन ये हमारे पास यहां से आ गया इज इक्वल टू, यहां से भी टू वाई वन को मैं अलग कर लेता हूं, तो टू वाई वन को अलग करने के बाद मेरे पास बचेगा एम स्क्वायर y, और यहां से टू वाई वन से two y one cancel out हो गया। अब मेरे पास आगे देखिए क्या आएगा, चलिए देखते हैं। देखो टू वाई वन से वाई वन कैंसिल हो गया तो हमारे पास आ गया one minus x square y two minus x y one minus x y one, और इसको देखिए यहां पर एम स्क्वायर वाई बचा है तो इसको मैं लेफ्ट में ले आता हूं, तो minus m square y minus m square y equal to में जीरो, ठीक। और ये होगी हमारी equation number three, this is the equation number three. अब इक्वेशन नंबर फोर कैसे आएगी, अब हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे एन टाइम्स। कितनी बार डिफ्रेंशिएट करेंगे, एन टाइम्स डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो एन टाइम्स डिफ्रेंशिएट करेंगे हम Leibniz theorem की हेल्प से और हमारे पास आ जाएगी इक्वेशन नंबर फोर। नाउ तो apply Leibniz theorem, apply Leibniz theorem. तो Leibniz theorem को अप्लाई करते हैं और देखते हैं कितना आएगा। Apply Leibniz theorem, चलिए तो Leibniz theorem को अप्लाई करना है। देखो डायरेक्ट देखिए, अब Leibniz theorem सभी को अच्छे से अप्लाई करना आ गया होगा। अब देखो डायरेक्ट मैं यहाँ पर लिख रहा हूं, कैसे लिखेंगे, यहाँ पर पहले आप डिसाइड कर लें कि आपके पास u कौन सा है और v कौन सा है। तो हम v u मानेंगे y को और v मानेंगे वन माइनस एक्स स्क्वायर को। तो अकॉर्डिंग टू Leibniz theorem जो हमारी पहली टर्म होगी एन सी जीरो, देखिए अभी मैं Leibniz theorem लगा रहा हूं इस वाले पार्ट में, हमें दो पार्ट में Leibniz theorem लगानी है, पहले इस पार्ट में और जब इसमें कंप्लीट हो जाएगी तो इस पार्ट में, ठीक है ना। यहाँ पर दो पार्ट में Leibniz theorem का यूज करेंगे। चलिए तो पहले इस वाले पार्ट को लगा रहा हूं मैं, तो यहाँ पर y2 का डिफ्रेंशिएशन करेंगे n times, तो ये n प्लस टू हो जाएगा। देखिए अप्लाई Leibniz theorem का मतलब है differentiate the given function n times, कितनी बार n time differentiate करना है। तो n C zero y n plus two और y to, Y to को n times किया और v को ऐसे ही लिखेंगे, पहली बार में v को ऐसे ही लिखेंगे ना। Second term n C one y n plus one, एक बार कम हो जाएगा, यहाँ n प्लस टू था तो y n plus one हो जाएगा, और v का एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे तो माइनस टू एक्स आएगा, minus two x. Next term plus n C two, y को एक बार और कम कर देंगे तो y n आ जाएगा और माइनस टू एक्स का डिफ्रेंशिएशन माइनस टू आ जाएगा। इसके आगे दूसरी टर्म नहीं आएगी क्योंकि आगे की टर्म्स हो जाएंगी जीरो। तो अब हमें करना है सेकंड टर्म में जाना है। अब एक्स वाई वन में Leibniz theorem लगानी है तो पहले माइनस लिख लेता हूं। अब यहां पर इसमें देखिए, अब वाई वन को u मानेंगे और x को मानेंगे v, तो यहां पर हमारे पास आ जाएगा एन सी जीरो वाई वन को अगर आप n टाइम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो n प्लस वन और x का डिफ्रेंशिएशन नहीं करेंगे अभी, x को ऐसे ही लिखेंगे। Now plus n C one और वाई एन, और यहां पर x का डिफ्रेंशिएशन अब आ जाएगा वन तो ये हमारा हो गया कंप्लीट। आगे क्या है, देखिए यहाँ पर भी Leibniz Theorem में दो ही टर्म आएंगे क्योंकि आगे की सभी टर्म जीरो होंगी। x का डिफरेंशिएशन वन हो गया, अब वन का डिफरेंशिएशन हो जाएगा जीरो। आगे लिखा हमारे पास माइनस एम स्क्वायर वाई, तो एम स्क्वायर तो कांस्टेंट है और y का डिफरेंशिएशन हो जाएगा n times y n equal to में जीरो। अब इसको करते हैं सिंप्लीफाई। तो देखिए सिंप्लीफाई करने के बाद क्या आएगा, n C zero y n plus two, एक इसको वन माइनस एक्स स्क्वायर को पहले लिख लेता हूं, one minus x square y n plus two, one minus x square y n plus two. अब यहां पर देखो जरा इसको सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए एन सी जीरो की वैल्यू वन होती है, एन सी वन की वैल्यू एन होती है, तो यहां पर plus minus minus two n, देखिए two n x y n plus one. अगर आप ध्यान देंगे, अगर आप सारे क्वेश्चन को ध्यान से देख रहे हैं तो आप देखोगे कि मैक्सिमम क्वेश्चन में इक्वेशन भी लगभग सेम आती है, थोड़ा सा डिफरेंस होता है। चलिए तो यहां पर minus two x y, two x y n plus one आ गया। अगली टर्म देखो क्या होगी, plus minus minus again, n C two की वैल्यू होती है n into n minus one upon two y n into two. आगे देखो माइनस, अब मैं माइनस से अंदर मल्टीप्लाई कर रहा हूं और वैल्यू भी लिख रहा हूं। एन सी जीरो वन होता है, यहाँ एक्स बचा, x y n plus one plus minus minus n C one की वैल्यू एन होती है तो यह आ गया एन वाई एन और माइनस में m square y is equal to में जीरो, is equal to में जीरो। अब आगे देखो, अब मुझे क्या करना है, एन प्लस वन वाली टर्म एक साथ लिखनी है, वाई एन वाली टर्म्स एक साथ लिखनी है। तो मेरे पास नेक्स्ट स्टेप में आ जाएगा one minus x square y n plus two minus two n x y n plus one minus x y n plus one. देखिए एन प्लस वन वाली टर्म एक साथ कर दी मैंने, अब वाई एन वाली एक टर्म्स एक साथ करूंगा। यहां पर एक चीज और देखिए आप, टू से टू कैंसिल हो रहा है और जो बचा हुआ है उसको मैं सिंप्लीफाई करके लिख रहा हूं। देखो अब माइनस एन के मल्टीप्लाई एन में करेंगे तो माइनस एन स्क्वायर आएगा और इंटू में वाई एन। उसके बाद माइनस एन की multiply plus minus n one में करेंगे तो प्लस का एन आ जाएगा और वाई एन आ जाएगा। ठीक है, अगली टर्म देखो, ये तो मैं पहले ही लिख चुका हूं। Now minus n y one n y n और माइनस एम स्क्वायर वाई, अच्छा एक चीज वाई एन, यहां वाई एन है, is equal to में जीरो, ये और ये कैंसिल हो गया। अब जो बचा उसमें से कॉमन लेके लिखते हैं, देखिए क्या आ रहा है। तो अब जो बचा हमारे पास उसको मैं कॉमन ले रहा हूं, one minus x square y n plus two minus, देखो इसमें से x y n plus one common आ रहा है और माइनस भी कॉमन आ रहा है, तो अंदर बचेगा two n plus one x y n plus one, x y n plus one. आगे चलेंगे थोड़ा सा, तो ये दो टर्म बची हैं और इन दोनों टर्म में से माइनस कॉमन आ रहा है और वाई एन कॉमन आ रहा है, तो माइनस को कॉमन ले लेंगे और वाई एन को कॉमन ले लेंगे, तो हमारे पास ये बचेगा n square plus m square and y n is equal to में जीरो। ये हमारे पास आएगा। अब जरा ध्यान दीजिए, क्या यही हमें प्रूव करना था? डेफिनेटली यही हमें प्रूव करना था। तो ये जो हमारे पास इक्वेशन आई है ये हमारे पास होगी equation number fifth. This is the equation number five. ये हमारे पास इक्वेशन नंबर। अब क्या करेंगे, अब इस इक्वेशन में आपको पुट करना है x की वैल्यू जीरो। किसमें पुट करना है? वन टू थ्री फोर फाइव, पांचों इक्वेशन में n की वैल्यू को पुट करेंगे जीरो, तो देखिए कितना आ जाएगा, n नहीं सॉरी x की वैल्यू को ना, put x equal to zero in equation number one two three four, हाँ इक्वेशन नंबर वन टू थ्री, एक मिनट, ये हमारे पास इक्वेशन नंबर फोर है, sorry this is the equation number four. तो put n equal to x equal to zero in one two three four, सब में आपको जीरो पुट करना है। तो जीरो पुट करने के बाद देखिए क्या आएगा आपके पास। अगर आप इसमें जीरो पुट करेंगे तो देखो कितना आएगा, x की जगह जब आप जीरो पुट करेंगे तो कॉस इनवर्स जीरो होता है आपके पास पाई बाई टू। देखिए ध्यान दीजिए, कॉस इनवर्स जो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन होते हैं वो एक्चुअल में एंगल होते हैं, और कॉस इनवर्स जीरो की वैल्यू होती है pi by two, cos inverse zero की वैल्यू पाई बाई टू। तो जब आप इक्वेशन वन में इसको पुट करेंगे तो देखिए आपके पास क्या आ जाएगा। देखिए अगर आप इक्वेशन वन में पुट करेंगे जीरो को तो y zero y zero equal to में कितना आएगा, जरा ध्यान दीजिए, e की पावर m और कॉस इनवर्स जीरो आ जाएगा पाई बाई टू, तो e की पावर m, e की power m pi by two ये आ जाएगा आपके पास, e की power m pi by two. तो ये हमारे पास आया y zero, e की power m pi by two. अब सेकंड इक्वेशन में पुट करते हैं, मतलब इक्वेशन नंबर टू में। यहां पर देखो जब आप पुट करोगे x को जीरो तो ये तो नीचे वाला वन आ जाएगा, नीचे वाला क्या आ जाएगा वन, ये माइनस वन माइनस एम बचेगा, तो माइनस एम कॉस इनवर्स, देखिए ये तो एज इट इज वही है, कॉस इनवर्स जीरो तो मतलब एम पाई बाई टू, यानी कि माइनस एम और मल्टीप्लाई हो जाएगा उसी वैल्यू में, यानी कि y one zero is equal to minus m e की power m pi by two.
और आगे चले, इक्वेशन नंबर थर्ड में पुट करें। थर्ड में जब आप पुट करेंगे तो ये y2 बचेगा, ये जीरो हो जाएगा, यानी कि इक्वल टू में एम स्क्वायर वाई आएगा, एम स्क्वायर वाई। तो y2 में जीरो पुट करने पे आपके पास आ जाएगा एम स्क्वायर वाई, और y कहां पर, जीरो पे। देखिए एम स्क्वायर वाई और y कहां पे, जीरो पे। तो इसको और आगे बढ़ाएं तो वाई स्क्वायर जीरो की वैल्यू पुट करें यहाँ पर, तो ये आ जाएगा एम स्क्वायर ई की power m pi by two, e की power m pi by two. चलिए तो थर्ड में भी पुट कर दिया, आप जरा फोर्थ में पुट करते हैं और देखते हैं क्या आएगा। फोर्थ में अगर आप पुट करने जाएंगे तो देखो ये तो वाई एन प्लस टू हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, ये वाली टर्म बचेगी और राइट साइड में चली जाएगी n square plus m square. तो वाई, वाई हमारे पास नेक्स्ट क्या था, हाँ n plus two, y n plus two, इसको अगर आप जीरो पे फाइंड आउट करेंगे तो n square plus m square y n, और ये वैल्यू आपको मिलेगी जीरो पे, और देखिए ये कितनी आ जाएगी, n square m square y n zero पे। चलिए वाई एन जीरो पे देखिए, हाँ तो हमारे पास n square m square y n zero पे। अब देखिए वाई एन जीरो पे ये जो हमारे पास इक्वेशन आई है, ये इक्वेशन क्या होगी, अब हम यहाँ पर वैल्यूज को पुट कर दे जाएंगे तो ये हमारे पास आ गई equation number five. This is the equation number five, यही होती है हमारे पास इक्वेशन फाइव। अब हमें क्या करना है, इस इक्वेशन फाइव में वैल्यूज को पुट करना है, वैल्यूज को पुट करना है, ठीक है। तो चलिए पुट करते हैं, put n equal to one comma two comma three comma four dash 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 in equation five. जरा थोड़ा ध्यान से पुट करेंगे वैल्यूज सभी को। देखो यहां पर अगर मैं n की जगह वन पुट कर दूं तो n की जगह वन पुट करने पे मेरे पास क्या आएगा, n equal to one put करने पे ये मुझे मिलेगा वाई थ्री, देखिए वाई थ्री जीरो पे, यानी कि ऑड वाली टर्म्स मिलेंगे। क्या मिलेंगे, ऑड वाली टर्म्स मिलेंगी। तो n की जगह वन पुट करूंगा थ्री आ जाएगा। अब यहां पर देखो जरा वन पुट करें n की जगह पर, तो one square plus m square y one zero, और वाई वन जीरो को भी पुट कर दें, वाई वन जीरो कितना है, माइनस एम ई की पावर एम पाई बाई टू। तो ये वैल्यू देखिए क्या आ जाएगी, इसकी जगह पर जब माइनस माइनस एम को मैं पहले ही लिख लेता हूं, minus m one square plus m square, देखिए यहां पर थोड़ा सा बड़ी टर्म आ रही है, ध्यान दीजिएगा, minus m one square m square हाँ, और y n minus m e की power m pi by two, e की power m pi by two, ये मेरे पास आ गया वाई थ्री। कितना आ गया वाई थ्री। अब कैलकुलेट करते हैं टू को, तो हमें मिलेगा वाई टू पुट करने पे वाई फोर, और वाई फोर को जरा निकालते हैं जीरो पे, देखिए कितना आएगा वाई फोर जीरो पे। वाई फोर एन की जगह टू पुट किया है तो टू का square plus m square y two zero, और जरा वाई टू जीरो को पुट कर दें, वाई टू जीरो कितना है, ये रहा एम स्क्वायर ई की power m pi by two, e की power m pi by two. तो यहां पर मैं लिखूंगा एम स्क्वायर, एम स्क्वायर को पहले लिख देता हूं, और two square plus m square और ई की power m pi by two, e की power m pi by two. तो यहां पर देखो जब इवन नंबर आया तो m square two square plus m square और ई की power m pi by two. अब अगेन हमारे पास, चलिए अब मैं राइट साइड में लिख लेता हूं नेक्स्ट टर्म। देखिए अगर मैं आगे की टर्म्स को पुट करूं तो आगे हम पुट करेंगे, इसमें हमने वन पुट कर दिया, टू पुट कर दिया, अब हम थ्री पुट करते हैं तो वाई फाइव आ जाएगा, y five, y five zero. देखिए कितना आएगा y five zero is equal to y five zero equal to में, हाँ यहां पर देखिए जरा एन की जगह हमने पुट किया है कितना थ्री, तो three square plus m square, three square plus m square, और यहां पर y three zero, y three zero. अब वाई थ्री जीरो की वैल्यू देखो जरा कितनी है, वाई थ्री जीरो की वैल्यू ये लिखी है, यानी कि उसके साथ हमें इसको भी अटैच करना है। तो देखिए कितना आ जाएगा इसको लिखने के बाद, इधर ध्यान दें, देखिए वाई थ्री जीरो, तो वाई थ्री जीरो थ्री, हाँ ये माइनस एम आएगा, माइनस एम को मैं पहले लिख देता हूं, one square plus m square आएगा, one square plus m square आएगा, और three square plus m square और ई की power m pi by two, e की power m pi by two, ये हमारे पास आ जाएगा नेक्स्ट एक्सप्रेशन। अब हम पुट करेंगे फोर को, तो हमारे पास आएगा वाई सिक्स जीरो पे, वाई सिक्स जीरो पे, यानी कि एन की जगह फोर पुट कर रहा हूं मैं, तो एन की जगह पर फोर पुट करने पे four square plus m square, four square plus m square y four zero, और वाई फोर को पुट कर दे जरा, वाई फोर ये रहा मेरे पास, तो एम स्क्वायर, देखिए इसको मैं थोड़ा सा बढ़ते हुए मतलब इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख रहा हूं, ठीक है ना, तो यहां पर दोनों वैल्यू को मर्ज कर दे रहा हूं, तो four square plus m square y six, y six हमारे पास क्या आएगा, four square plus m square, और हमें पुट करना है इसमें वाई फोर, तो वाई फोर का एम स्क्वायर मैंने पहले लिख दिया, फिर two square plus m square two square plus m square, उसके बाद four square plus m square और उसके बाद ई की power m pi by two. अब और आगे नहीं लिखूंगा, और आगे हम सीधे अब इसको जनरलाइज करेंगे, जनरलाइज है ना, लास्ट टर्म लिखेंगे। देखिए लास्ट टर्म देखिए क्या होगा, अब लास्ट टर्म पे ध्यान दें। देखिए y n, y n is equal to, देखें जरा, अब आप इसमें इवन और ऑड को ध्यान दें, इवन और ऑड क्या है। पहले मैं ऑड वाला लिख देता हूं, तो ऑड वाला देखो कौन कौन सा है, ऑड वाली टर्म्स कौन कौन सी हैं उनको ध्यान देते हैं। देखिए ऑड वाली टर्म्स एक तो ये है वाई थ्री और एक ये है वाई फाइव। हाँ, तो इन दोनों को जरा चेक करो क्या पैटर्न बन रहा है। देखो यहां पर जब थ्री है तो ये वन स्क्वायर एम स्क्वायर है, यानी कि ये थ्री है तो ये minus m one square m square e की power m pi by two, और जब हम फाइव पे पहुंचे तो वही चीज आ रही है। देखो स्टार्टिंग में minus m one square m square, लेकिन यहाँ थ्री स्क्वायर एम स्क्वायर बढ़ गया, यानी कि ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में जा रहा है। अब देखो लास्ट टर्म में क्या आ रहा है, थ्री का स्क्वायर, यहाँ अगर फाइव है तो वहां लास्ट टर्म में थ्री का स्क्वायर होगा, यानी कि यहाँ एन होगा तो वहां लास्ट टर्म में एन माइनस टू का स्क्वायर होगा, बाकी सब एज इट इज रहेगा। तो देखिए y की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, minus m one square plus m square three square plus m square, और अब डैश डैश करके लास्ट वाली टर्म लिख देते हैं। लास्ट में देखिए क्या आएगा, लास्ट में हमारे पास आ जाएगा यहां पर कितना होगा, लास्ट में देखो लास्ट में हमारे पास minus m one square plus m square three square plus m square e की power m pi by two. देखिए इसी तरह से सीक्वेंस चलता जाएगा और लास्ट में हमें मिलेगा, यहां पर थ्री की जगह मैं क्या लिखूंगा, एन माइनस टू का स्क्वायर प्लस एम का स्क्वायर और e की power m pi by two, ये मिलेगा। ये कब मिलेगा, when n is odd, when n is odd, जब n odd होगा तब हमें ये मिलेगा। चलिए अब दूसरे में देखते हैं, ठीक है, दूसरा कब मिलेगा। देखिए इवन पे क्या मिलेगा, इवन में अगर आप ध्यान दें तो देखिए इवन में ये आ रहा है y four two square m square, यानी कि m square two square m square. Six में क्या आ रहा है, m square two square m square four square m square, यानी कि हमारी जो टर्म्स हैं वो अगेन, जो टर्म्स है वो हमारी क्या हो रही है, अगेन बढ़ती जा रही है, टर्म्स हमारी बढ़ती जा रही है दोबारा से। तो देखिए लास्ट में हमें क्या मिल जाएगा, इसी पैटर्न को आगे बढ़ाते हैं वाई सिक्स वाले को, तो हमें देखिए क्या मिलेगा, m square m square two square plus m square four square plus m square, और इसी को मैं आगे बढ़ाते जाऊं तो लास्ट में n minus n minus two का square plus m square e की power m pi by two. और ये कब है? When when n is odd even, when n is even, जब n क्या है? इवन है। तो हमारा जो ये क्वेश्चन है कंप्लीट हो गया है, ठीक है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। देखिए इसी क्वेश्चन में और भी कई क्वेश्चन बन सकते हैं। यहाँ पर e की power m cos inverse x है, e की power m sin inverse x हो सकता है, e की power m tan inverse x हो सकता है। तो बहुत सारे क्वेश्चन इस तरह से हम बना सकते हैं। चलिए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा y equal to x under root में वन प्लस एक्स स्क्वायर की whole power m, find y n zero. देखिए ये भी AKTU में आया हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और अगर आपके पास बुक होगी एनपी बाली तो उसमें ये अनसॉल्व क्वेश्चन दिया हुआ भी है, ठीक है ना। जितने भी क्वेश्चन है सब आपको लगभग एनपी बाली में दिए हैं और सब ये AKTU में आ चुके हैं, सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप जितने क्वेश्चन मैंने आपको कराए हैं Leibniz Theorem के, अगर आपको ये सब समझ में आ गए हैं तो इसका मतलब आप इस चैप्टर के Leibniz Theorem के जितने भी क्वेश्चन हैं सबको अटेम्प्ट कर सकते हैं। चलिए देखिए अब इसको भी मैं आपको कराता हूं, देखिए कैसे होगा ये क्वेश्चन, है ना। इसमें थोड़ा सा चेंज है स्टार्टिंग में, लास्ट में बिल्कुल वैसा ही है, तो स्टार्टिंग में थोड़ा सा चेंज है बस। देखिए स्टार्टिंग में हमारे पास फंक्शन क्या है, y equal to x plus under root में वन प्लस एक्स स्क्वायर की whole power m, whole power कितनी है, m है। अब देखिए इस तरह के डिफ्रेंशिएशन जब आ जाते हैं, है ना, इस तरह के डिफ्रेंशिएशन जब आते हैं तो हम क्या करते हैं, आप लोगों को अच्छे से मालूम है, क्लास ट्वेल्थ में भी आपने बहुत सारे डिफ्रेंशिएशन किए हैं, है ना, कि जब कोई टर्म रूट में आ जाती है और उसकी पावर भी लगी हो तो हम उसमें हेल्प लेते हैं लॉगरिथम की। किसकी हेल्प लेते हैं, लॉग की। तो इसमें कैसे इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, पहली बार में इसका लेंगे हम लॉग, तो taking log both side, taking log both side, दोनों तरफ इसमें लॉग ले लेंगे। तो लॉग लेने पे देखिए मेरे पास क्या आ जाएगा, लॉग वाई। थोड़ा ध्यान से देखें क्योंकि इसकी जो स्टार्टिंग है क्वेश्चन की वो बाकी क्वेश्चन से क्या है, थोड़ा सा डिफरेंट है, है ना, बाकी क्वेश्चन से थोड़ा सा डिफरेंट है। तो taking log both both side, तो log y is equal to log x plus under root में वन प्लस एक्स स्क्वायर की whole power m, whole power m. चलिए मैंने इसका लॉग, अब यहाँ पर थोड़ा लॉग का फॉर्मूला यूज करते हैं। देखिए आप सब लोगों को मालूम होगा लॉग m की पावर n जो होता है वो n log m होता है, Log m की पावर n जो होता है वो n log m होता है। ये फॉर्मूले आपने क्लास ट्वेल्थ में बहुत यूज किए होंगे डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन में। चलिए आगे देखें अब, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, log y is equal to m log x plus under root में वन प्लस एक्स स्क्वायर। M देखो मल्टीप्लाई में आ गया, मैंने वो फॉर्मूला लगा दिया, जो m था हमारा वो मल्टीप्लाई में आ गया, ठीक। अब हम इसको करेंगे डिफ्रेंशिएट, देखिए जरा, now differentiate it with respect to x, इसको x के रेस्पेक्ट में जरा डिफ्रेंशिएट करते हैं तो देखते हैं कितना आ जाएगा x के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करने पे। नाउ डिफ्रेंशिएट, मैं यहां पर लिख देता हूं differentiate with respect to x। देखिए ये differentiate with respect to x मैंने बहुत जगह पर नहीं लिखा है क्योंकि स्पेस थोड़ा ज्यादा हो जाता है, तो आप इसको बार बार लिख सकते हैं। Differentiate with respect to x, तो देखिए क्या आ जाएगा, लॉग y का डिफरेंशिएशन, लॉग लॉग x का डिफरेंशिएशन आप सबको मालूम होगा। देखिए अगर आप लॉग x का डिफरेंशिएशन करते हैं x के रेस्पेक्ट में तो वन अपॉन एक्स आएगा, लेकिन अगर आप लॉग y का डिफरेंशिएशन करते हैं x के रेस्पेक्ट में और y जो है x का फंक्शन है तो इसका डिफरेंशिएशन वन अपॉन वाई और इनटू में y का फिर से डिफरेंशिएशन होगा तो y1 आ जाएगा। तो अब जरा ध्यान दें इधर, लॉग y का <coughs> लॉग y का डिफरेंशिएशन वन अपॉन वाई और y1 कितना हो जाएगा y1। हाँ, तो लॉग y का डिफरेंशिएशन वन अपॉन वाई और y का differentiation y1 is equal to, अब इधर राइट साइड में ध्यान दें, तो यहां पर हमारा लॉग y का डिफरेंशिएशन हो गया one upon y into y one. अब राइट साइड में देखो जरा क्या लिखा है, m तो कांस्टेंट है तो m ऐसे ही रहेगा इनटू, अब यहां पर लॉग का डिफरेंशिएशन करेंगे तो लॉग का डिफरेंशिएशन तो वन अपॉन एक्स होता है, तो यहां पर हम अगेन वही चीज करेंगे वन अपॉन और लॉग के आगे जितना भी लिखा है वो हमारा x, हमारे लिए x का काम कर रहा है, तो x प्लस अंडर रूट में वन प्लस एक्स स्क्वायर ये हमारा आ जाएगा नीचे। अब देखिए अभी मैंने लॉग का डिफरेंशिएशन किया है, लॉग का क्या हो गया वन अपॉन एक्स हो गया। अब मैं डिफरेंशिएशन करूंगा, अब हम डिफरेंशिएशन करेंगे जो ब्रैकेट में लिखा है लॉग के आगे लिखा है, तो x का डिफरेंशिएशन वन प्लस और इसका डिफरेंशिएशन देखिए आपको अच्छे से मालूम होगा रूट एक्स का डिफरेंशिएशन, रूट एक्स का डिफरेंशिएशन होता है one upon two root x. तो यहां पर अगर मैं इस रूट का डिफरेंशिएशन करूंगा तो one upon two under root one plus x square आएगा, और अभी मैंने रूट का डिफरेंशिएशन किया, अब एक्स स्क्वायर का करूंगा तो उसका डिफरेंशिएशन टू एक्स आएगा अकॉर्डिंग टू चेन रूल, तो मल्टीप्लाई में आ जाएगा टू एक्स। थोड़ा सा ध्यान दीजिए यहाँ पर, क्वेश्चन तो सिंपल है लेकिन आपको डिफरेंशिएशन करना है थोड़ा सा। तो m one upon x plus under root one plus x square, log का डिफरेंशिएशन हो गया। अब इसके आगे जो लिखा है इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो एक्स का डिफरेंशिएशन हो गया वन और इसका differentiation one upon two root one plus x square, फिर एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू एक्स। तो ये हमारे पास आ गया। चलिए इसको अब थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं। देखिए यहाँ पर हमारे पास लेफ्ट साइड में क्या है, one upon y y one is equal to m equal to में एम। अब जरा ध्यान दीजिए, यहां पर देखो ये तो नीचे ऐसे ही रहेगा, वन अपॉन में एक्स प्लस अंडर रूट में वन प्लस एक्स स्क्वायर, और यहां पर देखो क्या आ जाएगा, इसका मैं नीचे एलसीएम ले लूंगा, सॉरी ये टू से टू काट देते हैं पहले और फिर इसका एलसीएम ले लेते हैं। तो ये अंडर रूट में वन प्लस एक्स स्क्वायर आएगा और यहाँ एलसीएम लिया है तो ये अंडर रूट में वन प्लस एक्स स्क्वायर आ जाएगा और यहाँ पर बचेगा हमारे पास एक्स। तो अगर आप ध्यान दें, अगर आप ध्यान दें तो ये जो लिखा है न्यूमरेटर में वही लिखा है डिनोमिनेटर में, तो दोनों हो गए कैंसिल आउट। तो अब हमारे पास आगे देखिए क्या बच रहा है। देखिए अब हमारे पास y one upon y one upon y y one is equal to, ऊपर न्यूमरेटर में m बच रहा है, m अपॉन अंडर रूट में one plus x square, m upon under root में वन प्लस एक्स स्क्वायर, ये हमारे पास आ गया अंडर रूट में वन प्लस एक्स स्क्वायर। और y हमारे पास, y की वैल्यू हमारे पास है, ठीक। तो यहाँ पर one upon y y one equal to m upon under root में वन प्लस एक्स स्क्वायर। अच्छा, हमने इसको डिफ्रेंशिएट किया था, इक्वेशन वन हमारे पास, हाँ differentiate with respect to x, ये हमने इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया। तो देखिए यहाँ से y1 की वैल्यू कितनी आ गई, y1 is equal to m y upon under root में वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो ये मेरे पास y1 आ गया, कितना आ गया, y1, ठीक है। y1 को हमने फाइंड आउट कर लिया है। अब देखिए हमारे पास जो इक्वेशन वन तो हमारे पास आ गई, इक्वेशन टू, हम इक्वेशन टू इसको भी एज्यूम कर सकते हैं, इसको भी एज्यूम कर सकते हैं। याद रखें जब आप इक्वेशन टू अगर इसको ले रहे हैं तो जिस समय आप y की वैल्यू पुट करेंगे तो वही पुट करेंगे जो इक्वेशन वन से आई थी। चलिए ये हमारे पास इक्वेशन टू आ गई और सिंप्लीफाइड फॉर्म में है। अब हम इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, एक बार और डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, लेकिन उससे पहले इसको लेफ्ट साइड में लेके आएंगे, रूट को, डिनोमिनेटर को कहाँ लेके आएंगे, लेफ्ट साइड में। तो लेफ्ट साइड में अगर आप डिनोमिनेटर को लाएंगे तो अंडर रूट में one plus x square y one is equal to m y, ये आ जाएगा। नाउ स्क्वायरिंग बोथ साइड, अब क्या करेंगे, दोनों तरफ स्क्वायरिंग करेंगे, तो स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों तरफ स्क्वायर कर दीजिए। तो दोनों तरफ स्क्वायर करने पे आपको मिल जाएगा one plus x square y one का square is equal to m square y, ये हमारे पास आ जाएगा, ठीक है। अब इसको क्या करना है, अब इसको हमें एक बार और डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है ना। तो अगेन डिफ्रेंशिएट, जिससे हमें मिलेगी इक्वेशन नंबर थ्री। तो इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट करेंगे, पहले फंक्शन को छोड़ दीजिए, और दूसरे का डिफरेंशिएशन हो जाएगा two y one y two is it plus. अब सेकंड को ऐसे ही लिखेंगे वाई वन स्क्वायर और पहले का डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये आ जाएगा two x is equal to m square ऐसे ही लिखेंगे और y का डिफरेंशिएशन आ जाएगा वाई वन। अब यहां से देखो टू वाई वन, एक मिनट, हमारे पास एम स्क्वायर, ये वाई स्क्वायर है, एम स्क्वायर स्क्वायरिंग की both side m square y square, तो यहां पर वाई स्क्वायर का डिफरेंशिएशन, वाई स्क्वायर का डिफरेंशिएशन देखिए, एम स्क्वायर तो कांस्टेंट है और वाई स्क्वायर का डिफरेंशिएशन टू वाई और फिर वाई का डिफरेंशिएशन वाई वन। अब मैं टू वाई वन को फिर से कॉमन ले लेता हूं दोनों तरफ। अब आप देखेंगे कि ये क्वेश्चन बिल्कुल पहले जैसा ही सेम हो गया है, one plus x square, two y one को कॉमन ले लेंगे, टू वाई वन को कॉमन लेने के बाद हमारे पास बचेगा one plus x square y two, और यहां से टू वाई वन को मैं कॉमन लूंगा तो टू वाई वन, देखिए टू वाई वन हमने कॉमन ले लिया है, तो टू वाई वन कॉमन लेने के बाद one plus x square y two, और यहां से टू भी कॉमन आ गया, वाई वन कॉमन आ गया, तो x y one, x y one, इधर से टू वाई वन को मैं अलग कर लेता हूं, टू वाई वन कितना बचेगा, एम स्क्वायर बचेगा और वाई बचेगा, और यहां से टू वाई वन से टू वाई वन क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया। और ये कैंसिल होने के बाद जो हमारे पास नेक्स्ट इक्वेशन आएगी, देखिए नेक्स्ट इक्वेशन क्या आएगी, मैं इधर राइट साइड में लिख देता हूं नेक्स्ट इक्वेशन। देखो नेक्स्ट इक्वेशन मेरे पास आ जाएगी one plus x square, one plus x square y two plus x y one, और उधर आ रहा है एम स्क्वायर वाई, और उसको मैं लेफ्ट में ले आऊंगा तो m square y is equal to आ गया जीरो। ठीक है, ये इक्वेशन मेरे पास आ गई है, ये इक्वेशन। अब क्या करना है इसके बाद, इसके बाद आपको Leibniz Theorem को अप्लाई करना है, और Leibniz Theorem को अप्लाई करने के बाद आपके पास आ जाएगी इक्वेशन नंबर फोर। देखिए इक्वेशन नंबर टू हमारे पास आ गई और इक्वेशन नंबर ये हमारे पास आ गई इक्वेशन नंबर थ्री। इसके बाद आप इसमें Leibniz Theorem अप्लाई करेंगे। Leibniz Theorem अप्लाई करने के बाद आप फिर से वाई एन की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे at x equal to zero. तो देखिए ऐसी अगर आप देखें तो ये जो इक्वेशन है, क्या आपको नहीं लगता बिल्कुल पहले जैसी इक्वेशन आ रही है? देखिए अगर आप पहले की इक्वेशन देखें हम, तो हमारे पास देखिए ये इस टाइप की इक्वेशन आ रही है, है ना। तो यहाँ पर भी कुछ वैसी ही इक्वेशन है, इजी इक्वेशन है। तो इसमें आप Leibniz Theorem को अप्लाई करेंगे और Leibniz Theorem अप्लाई करने के बाद इसका आप nth derivative x equal to zero पर फाइंड आउट कर लेंगे। अब इसके आगे का जो पार्ट है ये आप लोगों के लिए होमवर्क है, आप इसको घर में प्रैक्टिस करें, ठीक है, क्योंकि अब इसमें आगे कुछ है नहीं, आगे बहुत आसान है, जैसे मैंने क्वेश्चन कराए हैं उनसे भी ज़्यादा आसान है और उन्हीं के जैसा है।
तो इसको आप अपने आप कर सकते हैं। तो हमारा जो ये लेक्चर था, लेक्चर नंबर फोर Leibniz theorem का सेकंड लेक्चर था। तो मैंने आपको Leibniz theorem पे जितनी भी वैरायटी के क्वेश्चन हो सकते थे जो AKTU में पूछे जाते हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सब क्वेश्चन AKTU में कई कई बार आ चुके हैं। अगर आपको ये क्वेश्चन अच्छे से आ जाते हैं तो आप बाकी जितने भी Leibniz theorem के क्वेश्चन हैं बहुत ईजिली कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आज का लेक्चर हमारा यहीं पर खत्म हो रहा है। Okay, thank you so much.